हेलो एवरीवन, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे नेशनल एंड International अफेयर वाला जो टॉपिक है, जो फर्स्ट चैप्टर है cseet current affairs का, वो आज हम लेके आए हैं। तुम लोगों ने ये चैप्टर देखा ना बेटा, भयंकर बड़ा सारा चैप्टर है, बड़ा भी है और ऐसे इसमें से भर भर के सवाल भी पूछता है और, और ऐसा लगता है सर थोड़ा सा बोरिंग भी है, लेकिन यार नंबर तो यहां से भयंकर आएंगे ना, तो इसको अपन भी कैसे करने वाले हैं। आओ इस चैप्टर को मेरे साथ साथ करोगे, लेकिन जब मेरे साथ साथ करोगे मेरे को क्या चाहिए कि ये चैप्टर में है ना इतनी सारी क्वांटिटी ऑफ इंफॉर्मेशन इतनी ज्यादा है, तो इसको आपको साथ साथ में नोट्स बनाने हैं। नोट्स मतलब कि जब मैंने आपको कोई चीज बताई, ये चीज इंपॉर्टेंट है, तो उसको साथ में लिख लो इंपॉर्टेंट, और उसमें एरो एरो बना के आप नोट्स बनाओ। इससे क्या होगा, एक बार आप मेरे साथ अभी अभी पढ़ रहे हो, दूसरी बार आप जब लिख रहे हो ना तो भी पढ़ रहे हो, तो दो रिवीजन एक बार में यहीं पे हो जाते हैं। तो आइए international and national affair current affair का cseet मॉड्यूल के साथ से फर्स्ट चैप्टर, लेकिन मेरे ऑलरेडी फाइनेंशियल अफेयर वाला टॉपिक आपको आ चुका है, तो ये मेरे हिसाब से सेकंड लेक्चर है। क्या है टारगेट? पूरा का पूरा वन शॉट है, तो एक साथ लेके जाएंगे। कितने हैं sir? International monetary fund IMF के बारे में बात करेंगे, World Bank, International Finance Corporation IFC, the Association of South East Asian Nation ASEAN, South Asian Association, uh, Association for Regional Cooperation SAARC, G twenty जो अभी अभी हुआ था, फिर बिम्स्टेक के बारे में करेंगे, ADB, uh, Asian Development Bank, OECD, यहां तक की हमारी International ऑर्गेनाइजेशन हो गई, ठीक है। ये International, ये पहले पेज पे भी अभी तक सारी जो भी थी ये International ऑर्गेनाइजेशन। इसके बाद एक International इन्होंने है ना आगे कहीं छुपा दिया, ये रहा, ये भी ठीक है। जी सेवन समिट जो है, यहां ये सारी चीजें जो है International है। इसके बाद हम अपने नेशनल अफेयर के बारे में अगर बात करें तो हम NITI Aayog, RBI, SEBI, CCI, IBBI, ICSI, Uttar Pradesh में अभी अपने समिट हो रहा है ग्लोबल इन्वेस्टर समिट, वो वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक की जनरल न्यूज़ेस आ रही है। कुछ बिजनेस पर्सनालिटी जैसे मुकेश अंबानी, गौतम अदानी, अजीम प्रेम जी, इनके बारे में बात करेंगे। लीडर्स पीएम मोदी और इन सब के बारे में बात करेंगे थोड़ी बहुत। Quad leaders summit and sample MCQ, ये टोटल हमारा टॉपिक है। तो आ जाओ, ये हो गया नेशनल, ये भी हमारे हो गए नेशनल, ठीक है। ये जनरल है, ठीक है, ये सब अब जनरल न्यूज है।
तो इस चैप्टर को अपन ने तीन भाग में डिवाइड कर दिया। पहला भाग क्या हुआ, International कुछ चीजें हैं, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस है जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए, कुछ नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस है जो एकदम रोज में आपको काम आएंगी जब आप सीएस बन जाओगे तो वो, और कुछ ये current अफेयर है तो यार जनरल नॉलेज की कुछ एक चीजें आप लोग को दी गई है। तो तीन कैटेगरीज में, अब तीन पार्ट में अपन इस चैप्टर को लेके जाते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं बेटा आईएमएफ से। वो आप लोगों ने वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ ये कई बार नाम सुना होगा। तो आईएमएफ के बारे में क्या-क्या चीजें ध्यान देने लायक है कि सर 190 कंट्रीज की ऑर्गेनाइजेशन है। पहली चीज जो आप लोग को साथ में आईएमएफ हेडिंग डालो, ठीक है। नोट्स कैसे बनाने हैं मैं अभी अभी आपको एक बार सैंपल जरूर बताऊंगा, लेकिन मैं चाहूंगा कि बेटा साथ साथ में आप बनाओ। आप बनाओगे तो वो याद ज्यादा रहेगा, नहीं तो चैप्टर है ना बोरिंग होता जाएगा। तो आ जाओ, ऑर्गेनाइजेशन कितने की आईएमएफ, 190 कंट्रीज की। वर्किंग टू फॉस्टर, अब ऐसे क्वेश्चंस जो होते हैं वर्किंग टू फॉस्टर टाइप के, करती क्या है, ठीक है। आईएमएफ वर्किंग टू फॉस्टर में मतलब आईएमएफ करती क्या है, ठीक है, उसका जवाब व्हाट आईएमएफ डज, ठीक है, करती क्या भाई आईएमएफ, तो ये बताया। अब ऐसे सवालों के जवाब अपन एग्जाम के हिसाब से पढ़ रहे हैं, तो ऐसे सवाल किस तरीके से आते हैं कि यार देखो ये एमसीक्यू में जब हमारे क्वेश्चंस आएंगे तो यहां पे आईएमएफ के आ, काम बता दिए, चार ऑप्शन दे दिए, उसमें से तीन काम तो शायद एक सा, एक जैसे जो यहां पे लिखे हुए हैं वो दे दिया, एक कुछ अलग बता दिया और पूछता है कि बताए उसमें ऑड वन आउट कौन सा है, क्या इसमें कौन सा आईएमएफ का काम नहीं है, ये इस तरीके से सवाल होते हैं। तो ये वाली जगह जनरली बच्चा गलती क्या करता है, वो सारे को याद करने की कोशिश करता है। अरे प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है इतने सारे ऑर्गेनाइजेशन के सारे फंक्शंस ऑब्जेक्टिव्स को तुम याद करो। तुम्हारा काम क्या है, दो बार पढ़ना है, पढ़ना है, रीड मारना है, ताकि जब एग्जाम में आपको सवाल दिखे तो आपको ऑड वन आउट है ना, स्ट्राइक अपने आप हो जाए। तो सर सबसे पहले, सबसे पहला काम क्या है, ग्लोबल मॉनेटरी कॉर्पोरेशन का काम करता है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी का, थोड़ा कॉमन सेंस भी लगाना, आईएमएफ है तो ये काम करेगा ही। International ट्रेड फैसिलिटेट करता है, हाई एम्प्लॉयमेंट प्रमोट करता है, sustainable economic growth and reduce poverty around the world. तो अभी अभी अगर जैसे तुमको नोट्स बनाने हैं तो कैसे बनाओगे बेटा, मैं अभी एक बार सैंपल के हिसाब से बता रहा हूं तुम लोग को नोट्स कैसे बनाने हैं। हेडिंग हमने डाल दी कि सर अभी हम बात कर रहे हैं आईएमएफ के बारे में, ठीक है। आईएमएफ के 190 कंट्रीज, 190 कंट्री, ठीक है। काम क्या क्या करेगी, ऐसे एरो बना लो कि सर पावर्टी, पावर्टी बढ़ाने के लिए, अरे नहीं पावर्टी बढ़ाने के लिए नहीं, ठीक है, पावर्टी कम करने के लिए, लेकिन कीवर्ड क्या है, पावर्टी, स्टेबिलिटी, और क्या करेगा सर? एम्प्लॉयमेंट। और क्या करेगा सर? आ जाओ, ठीक है, कोऑपरेशन हो गया, International ट्रेड, कोऑपरेशन लिखते हैं, International ट्रेड लिखते हैं, एंड इकोनॉमिक ग्रोथ। इस तरीके से बेटा आपको नोट्स बनाने होते हैं, आपको सब कुछ नहीं लिखना। एक ये जो इतना सारा बड़ा सारा लिखा था ना, आपको सारी चीजें नहीं लिखनी है, आपको सिर्फ की की जो कीवर्ड्स हैं वो लिखने हैं ताकि एग्जाम में अपने को नंबर मिल जाए। ये मेरे को सबके चाहिए और आप मेरे को, आप मेरे को किसी भी माध्यम से बेटा ये फोटो ही भेजो, आप लोग को पता ही है, बहुत होशियार बच्चे हो, ठीक है, ये माध्यम क्या है। तो ऐसे आप लोग को नोट्स बनाने और खुद के हाथ से बनाने। मैं ये बना के दे सकता था, मेरे लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है, ऐसे लिखना। लेकिन जब मैंने हमेशा ऑब्जर्व किया है, खुद के हाथ से आप ये नोट्स बनाओगे ना, तभी दिमाग में ये चीजें बसेंगी, नहीं तो नहीं बसेंगी। नेक्स्ट, आईएमएफ स्थापना कब हुई थी भाई? स्थापना हुई इसकी 1944 में, एस्टैब्लिश इन 1944। 1944 सर कैसे याद रखिए, आजादी से 3 साल पहले, ठीक है। और क्या, world war, world war two टाइटाइफिस हो गई थी वर्ल्ड वॉर टू की, उसके बाद ही यूएन वगैरह आए, उसके उसी में आईएमएफ बन गया, ठीक है। ग्रेट डिप्रेशन का आफ्टरमैथ था 1930 में। ग्रेट डिप्रेशन के बारे में पता है क्या कि सर इकोनॉमिक्स जो था वो गलत हो गई थी। मैक्रो इकोनॉमिक में जो पहले जो कीन्स तो न्यू इकोनॉमिस्ट नहीं तुम लोग को पता है, लेकिन ओल्ड इकोनॉमिस्ट जैसे मार्शल वगैरह है, उन लोग की क्या थ्योरी हुआ करती थी, प्रोड्यूसर को बोलते थे भाई तू तो बेच, तू तो बना, तू तो बना, तू तो बना, कोई ना कोई खरीद लेगा, ठीक है। डिमांड बेस्ड नहीं था, सप्लाई बेस्ड इकोनॉमी थी। पूरा कॉन्सेप्ट ही उनका उल्टा था कि तू तो बना, कोई ना कोई खरीद लेगा। लोगों ने नहीं खरीदा, डिप्रेशन आ गया। तो ग्रेट डिप्रेशन 1930 और कीन्स यहां से फेमस हो गए थे। मॉडर्न थ्योरी पढ़ी है क्या तुम लोगों ने? ये सब पढ़ाई लिखाई करते हो क्या तुम लोग? फिर 44, 44 फाउंडिंग मेंबर्स, ठीक है, sought to build the framework of international economic cooperation। आज, आज 190 है, 44 से स्टार्ट हुआ, 190 है, with staff drawn from, staff कहां कहां से ले लिया सर? 150 कंट्रियों से तो स्टाफ ले लिया है इन्होंने, ठीक है। IMF is governed by and accountable to 190 countries that make up the its near global membership। जो इसकी मेंबरशिप है उन सबके लिए ये जवाबदेह है। 1944, ठीक है, अभी भी 190 कंट्रीज स्टैब्लिश, बस EST 1944 starting ये स्टार्टिंग वाला ऊपर लिख दो, स्टार्टिंग 44, ठीक है। ये ऐसे ऐसे आप लोग नोट्स बनाओ। अब जैसे स्टाफ 150 कंट्री से लिया, ये इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है। फिर आईएमएफ का प्राइमरी पर्पस, अब प्राइमरी पर्पस एक कीवर्ड है। प्राइमरी पर्पस क्या है? To ensure stability. Sir stability तो हमने पहले भी लिखा हुआ है, जी हाँ, stability in the international monetary system, the system of exchange rates and international payment that enables countries and their citizens to transact with each other. ये इंटर, ये International मॉनेटरी सिस्टम की डेफिनेशन दे दी, नहीं जरूरत है आपको। मेन काम क्या है, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, स्टेबिलिटी है। The fund's mandate was updated in 2012 to include all macroeconomic and financial sector issues that bear on global stability. तो भैया फंड मैंडेट कब अपडेट किया इन्होंने, कितना, किससे, किस देश से कितना पैसा चाहिए, ये मैंडेट कब अपडेट किया, 2012 में किया। IMF fundamental mission is to, is to ensure stability of the international monetary system. वापस से स्टेबिलिटी के बारे में दो बार तीन बार स्टेबिलिटी हो गया है, तो इंपॉर्टेंट तो है ही ना। तो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव स्टेबिलिटी। अब जैसे देखो नोट्स नोट्स नोट्स, ठीक है, ये स्टेबिलिटी आ गया। अब इस स्टेबिलिटी को मैं क्या करूंगा कि सर मैंने इसको थोड़ा सा और हीरोगिरी कर दी और बोल दिया भाई ये तो क्या है, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव। आया समझ में? मैं फिर बोल रहा हूं बेटा, इतना बड़ा चैप्टर है ये मेरे लिए अभी ना संभव होता भी तो भी मैं ये पूरा का पूरा नहीं बनाऊंगा, क्योंकि आपको हाथ से बनाने पड़ेंगे तभी ये चैप्टर दिमाग में जाएगा। बाकी के चैप्टर्स में उतना टेंशन नहीं है मेरे को, क्योंकि छोटू छोटू से चैप्टर है ये, ये पहाड़ है भाई, पहाड़ है ये चैप्टर। तो आ जाओ, ये हो ही गया स्टेबिलिटी। आईएमएफ फंडामेंटल मिशन ये हो ही गया। It does in three way. अब ये स्टेबिलिटी को, स्टेबिलिटी को ये तीन तरीके से देख करता है। कैसे स्टेबल करेगा भाई? पहला, keep track of track of global economy and member countries के इकोनॉमीज को देखता रहता है। Lending to countries with balance of payment difficulty, ठीक है। अभी बातें चल रही है ना पाकिस्तान में भी आईएमएफ से कि भाई पैसा दे दो, पैसा दे दो, तो वो इकोनॉमी ट्रैक कर रहा है। प्रैक्टिकल हेल्प <laughs> बोला है ना, प्रैक्टिकल हेल्प देंगे, इम्प्रैक्टिकल हेल्प नहीं देंगे, तो शायद थोड़ी सी तकलीफ वहां पे आ चुकी है। तो तीन चीजें ये ऑब्जेक्टिव आईएमएफ का। वापस से, वापस से ये बात तुम लिख चुके हो, देखो क्या एक ही बात को पता नहीं चार बार क्यों पढ़ाना है। ये मॉनेटरी कोऑपरेशन हो गया, ट्रेड हो गया, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, एम्प्लॉयमेंट हो गया, पॉवर्टी वगैरह हो गया, इकोनॉमिक ग्रोथ, एक ही बात को कितनी बार बताएगा भाई? हो गया याद, हो गया याद, ठीक है। Initially there were 29 countries with a goal of redoing the global payment system. Today the organization has 190 member. तो सर पहले तो 44 बोला था, यहां पे तो, यहां पे तो 44 फाउंडिंग मेंबर थे, जब बन गया उस समय, बनते समय 44 फाउंडिंग मेंबर थे, लेकिन 29 कंट्रीज ने पेमेंट वाला जो ऑब्जेक्टिव है, पेमेंट सेटलमेंट का, उसका आइडिया 29 कंट्रीज का ही था। मतलब स्टार्टिंग में बनाया 44 ने, लेकिन पेमेंट सेटलमेंट वाला जो काम है, पेमेंट, ग्लोबल पेमेंट सेटलमेंट का जो आइडिया था वो 29 कंट्रीज का ही था। ठीक है, ये बात थोड़ा सा अलग से अपन लिखेंगे इसके बारे में ताकि कंफ्यूज नहीं हो जाए। फाउंड तो 44 कंट्रीज ने किया था आईएमएफ को, आईएमएफ को, बट ग्लोबल पेमेंट सेटलमेंट, ठीक है, कीवर्ड क्या है, 29 कंट्रीज का आइडिया क्या, ग्लोबल पेमेंट सेटलमेंट सिस्टम का आइडिया 29 का ही था, जो बाकियों ने एक्सेप्ट कर लिया। अब तो 190 जने हैं ही हैं। ऑब्जेक्टिव फिर, फिर से बताओगे, हम थक गए हैं, ठीक है, ये मॉनेटरी कोऑपरेशन, स्टेबिलिटी, ठीक है, International ट्रेड, उसके बाद sustainable economic growth. Party sir एक भूल गया ये, हाँ इस बार 5 ही दिया है, ठीक है, बकवास। Financial assistance by IMF, IMF ने किस किस को पैसा वैसा दिया है, तो IMF lending aim to give countries breathing room, ठीक है, पैसा। आज Pakistan is the best example, कितनी बार इनको बेल आउट किया गया है, to implement adjustment policies in orderly manner which will restore conditions for a stable economic and sustainable growth. तो भैया ये असिस्टेंस से क्या है, ब्रीदिंग रूम, इकोनॉमी में पैसा डॉलर वॉलर आता है। These policy vary depending on the country's circumstances. For instance, a country facing sudden drop in the prices of key exports may need financial assistance while implementing measures to strengthen the economy and widen its export base. तो भैया ये ब्रीदिंग रूम कब कब मिलता है, जब एक्सपोर्ट में, एक्सपोर्ट में, ठीक है, सडन ड्रॉप हो गया, ठीक है, एक्सपोर्ट की वैल्यू जो, जो माल वो बेचते थे विदेश में उसकी वैल्यू एकदम से धड़ाम से गिर गई तो हेल्प होता है। या severe capital outflow, a country suffering from severe capital outflow may need to address the problem that led to the loss of investor confidence. Perhaps interest rates are too low, the budget deficit and debt stock are growing too fast. जहां पे बजट डेफिसिट पता है क्या, बजट डेफिसिट क्या, जितना पैसा आ रहा है budget as per the national nation's budget, जितना आ रहा है उससे कहीं ज्यादा जा रहा है, तो यहां पे आईएमएफ इंटरवीन करता है।
Sudden drop की export, severe capital outflow, budget deficit, stock, debt stock, चारों का जल्दी से बना लो। फाइनेंशियल असिस्टेंस का नोट्स, फाइनेंशियल असिस्टेंस का नोट जल्दी जल्दी जल्दी, ठीक है। कब कब भाई फाइनेंशियल असिस्टेंस? सडन ड्रॉप किसमें साहब? सर की एक्सपोर्ट्स में, और सर ये बजट डेफिसिट, और sir capital outflow, debt stock, debt यानी loan, severe capital outflow. Done done. The causes of crisis are varied and complex. They can be domestic, external and या बोथ, दोनों सब भी हो सकते हैं। डोमेस्टिक फैक्टर में क्या क्या आएगा? तो भाई डोमेस्टिक फैक्टर में फिस्कल मॉनेटरी पॉलिसी जो हम इकोनॉमिक्स में पढ़ते ही हैं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है या आरबीआई बनाती है भारत में, which can help, which can lead to large current account and fiscal deficit. फिर इकोनॉमिक्स की चीज आ गई, high public debt level, exchange rate inappropriate level पे चल रहा है, ठीक है, ये अभी हो गया था बेटा एक कंट्री के साथ, श्रीलंका, which can erode competitiveness and result in the loss of official reserves, weak financial system, which can create economic booms or and busts and political instability and weak institutions. ये डोमेस्टिक फैक्टर है। डोमेस्टिक फैक्टर वापस से अब मैं नहीं बना रहा, अब तुमको करना है, अब याद करना है तुमको, ठीक है। चार पांच छह, एक बार एक बार तो देख के लिखो, बोलते रहो और देख के लिखो। वहीं पे एक्सटर्नल फैक्टर, डोमेस्टिक हो गया, एक्सटर्नल क्या क्या फैक्टर होंगे? Shocks ranging from natural disasters and large swings in commodity prices. जो मैं हाईलाइट कर रहा हूं सिर्फ उसी को लिखना है बेटा, मैं यहां पे हाईलाइट कर रहा हूं, तुमको वहां पे हाथ से लिखना है। Done done. Both are common causes of crisis, especially for low-income countries. With globalization, sudden changes in market sentiment can result in capital flow volatility. Even countries with sound fundamentals can be severely affected by economic crisis and policy elsewhere. The COVID-19 pandemic was an example of external shock. ये एग्जाम के लिए फिर से इंपॉर्टेंट आ जाता है। एक्सटर्नल शॉक का एग्जाम्पल।
COVID-19 pandemic affecting countries across the globe. The IMF responded with unprecedented financial assistance to help countries protect the most vulnerable and the and set the stage for economic recovery. ये तो चलो गुणगान गा दिए, लेकिन COVID-19 pandemic is a good example of external factor. Domestic external, दो, डोमेस्टिक एक्सटर्नल दोनों हो गए, दोनों हो गए। नहीं तो पॉज करो, दोनों के दोनों लिखो, उसके बाद आगे जाओ। Some other uh, crisis situations are depicted below. Balance of payment problem occur when the nation is unable to pay for essential import or services. BOP problem, unable to pay imports या external debts को पे नहीं कर पा रहे। Financial crisis from stem from illiquid, illiquid और insolvent financial institution, दिवालिया हो रखी है, ठीक है, सेंट्रल बैंक वहां का दिवालिया हो रखा है। नेपाल में अभी ये हुआ नहीं है, लेकिन वहां के बैंक्स में अभी बहुत ज्यादा पंगा चल रहा है, लोगों का भरोसा बहुत ज्यादा उठ रहा है, तो ये इलिक्विड या इंसॉल्वेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो सकते हैं। Financial crisis are caused by excessive deficit and debt. It also provide precautionary financing to help prevent and ensure against crisis. The IMF lending book, lending toolkit is continuously refined to meet the country's changing needs. IMF के पास रिसोर्सेस क्या-क्या है? तो तीन रिसोर्सेज है। कितने रिसोर्स हैं भाई? तीन रिसोर्सेज है आईएमएफ के पास। कितने रिसोर्सेज? तीन। पहला है, पहला है सर मेंबर का कोटा, मतलब मेंबरों से ये पैसा लेते हैं। अच्छा जी, अभी देखते हैं न्यू अरेंजमेंट्स टू बोरो और बायलैटरल बोरोइंग अग्रीमेंट। चलो, ये तीन तरीके से आईएमएफ को फंडिंग मिलती है। आईएमएफ के पास रिसोर्सेज है, दे, दूसरे देशों को पैसा देने के लिए थोड़ी खुद छापेंगे नोट, तो ये दूसरे ती, तीन तरीके से ये पैसा लेते हैं। पहला जो मेंबर है, तो quotas are the IMF main source of financing. सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स तो हर देश का कोटा है कि तू इतना पैसा तो आईएमएफ को देगा ही देगा। Each member of the IMF is assigned a quota based broadly on its relative position in the world economy. The IMF regularly reviews the quota to assess their adequacy overall and, uh, their distribution among members. The 16th review, अब ये एग्जाम के लिए फिर से आ गया एक सवाल कि कौन सा हुआ review? 16th review by IMF is expected to conclude by mid December तक। 16वां रिव्यू होगा कि हर देश से कितना कितना कोटा रखेंगे पैसा लेने का। The previous review concluded in February 2020 without a quota increase. ठीक है, without a quota increase मतलब जो उससे पहले वाला कोटा था सेम रखा गया। एट प्रेजेंट इंडिया का कोटा क्या है? ओ हो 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 हो, India has a quota of 2.75%। IMF का 100% में से 2.75% इंडिया देता है। That's a big contribution India जैसी डेवलपिंग कंट्री के लिए। विद 190 मेंबर्स भी तो है भैया, अगर अराउंड 200 मेंबर अगर अपन देखते भी हैं तो भी, तो भी इंडिया का बहुत अच्छा कोटा है यहाँ पे। With 13,114.4 million of SDR, SDR exam में स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स of total quota of IMF with 2.63% of voting right. मतलब वोट का अधिकार कोई भी वहां पे पास या फेल, मोशन पास या फेल कराने में इंडिया को 2.63% है, लेकिन पैसा हम ज्यादा दे रहे हैं 2.75। और ये अभी रिव्यू कब हो जाएगा? अभी दिसंबर में, दिसंबर 23 में। एसडीआर क्या होता है? स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स, मतलब हर देश से आईएमएफ कितना पैसा ड्रॉ कर सकता है उनको एसडीआर कहते हैं। दूसरा तरीका, एक तो मेन सोर्स आपका हो गया कोटा मेंबर्स का, दूसरा आईएमएफ को पैसा कहां से मिलेगा? The new arrangement to borrow, NAB, new arrangement to borrow constitute second line of defence. अच्छा, prime first line quota, second line ये, सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस ये, और थर्ड लाइन यहां पे दिख जाएगी, ये थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस। चलो ठीक है, सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस क्या बोल रहा है सर? तो NAB, new arrangement to borrow through NAB, certain countries and institutions stand ready to lend additional resources to address challenges to the international monetary system. कुछ देश, NAB activation requires support from 85% eligible to vote है, वो लोग वोट करेंगे तभी कुछ देश, कुछ देश को आईएमएफ को कंपल्सरी फंडिंग देनी पड़ेगी। ये अमेरिका हुआ, यूके हुआ, चाइना हुआ, ऐसे देश हैं जिनको, देश हैं, कंट्रीज हैं जिनको आईएमएफ को पक्का है ये एनएबी के थ्रू पैसा देना पड़ेगा। ठीक है, आ रहा है तुम लोग को समझ में? उसके बाद आगे चलते हैं। Bilateral borrowing agreement. Bilateral borrowing agreement serves as a third line of uh, uh, define defense defense after quotas and NAB. Since the onset of the global financial crisis, IMF has entered into several rounds of bilateral borrowing arrangements BBA to meet their members' financing need. Activation कितना चाहिए यहाँ पे भी? एक्टिवेशन के लिए creditors, 85% of the creditors eligible to vote. Creditors वहां पे पार्टिसिपेंट था, सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस में participant, third line of defence में क्रेडिटर, जो आईएमएफ से पैसा हक से मांगते कि तुमको हमको पैसा देना पड़ेगा। आईएमएफ सिर्फ पैसा बांटता रहता है सर? नहीं नहीं नहीं, आज क्यों नहीं दे रहा पाकिस्तान को पैसा? क्योंकि आईएमएफ अपने पैसे को सर्वेलेंस भी करता है कि उनका पैसा जिस उद्देश्य के लिए खर्च होना चाहिए था उसी पे खर्च हुआ है या नहीं। The IMF monitors the international monetary system and global economic development to identify risk and recommend policies for growth and financial stability. The fund also undertakes a regular health check of the economic and financial policies of its 190 countries health check. In addition, the IMF identifies possible risk to the economic stability of its member countries and advises their governments on possible policy adjustment. बस ये तीसरे वाले चक्कर में ही पाकिस्तान को बोलते रहते हैं, आप पहले ये करो, फिर वो करो, फिर ये करो, फिर हम भी फिर भी पैसा नहीं देते, गंदे बच्चे।
The IMF capacity development, the IMF provide technical assistance. अच्छा, सिर्फ पैसे के, पैसे का जोर नहीं है भाई, यहाँ पे टेक्निकल असिस्टेंस एंड ट्रेनिंग भी देता है। किस किस को देता है सर? सरकारों को, सेंट्रल बैंक को, फाइनेंस मिनिस्ट्री को, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन को and financial sector supervisory agencies जैसे सेबी जैसी एजेंसीज जो हैं, ठीक है, उनको भी। ये फाइनेंशियल सेक्टर सुपरवाइजरी एजेंसीज का मैं एक, एक दो एग्जांपल यहाँ पे लिख देता हूं ताकि तुमको पता लगे। जैसे भारत की बात करते हैं तो ये सिर्फ भारत का एग्जांपल दे रहा हूं मैं। सेबी हो गई, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया हो गया, ठीक है, नीति आयोग, ये ठीक है, नीति आयोग फाइनेंशियल सेक्टर ही नहीं, वो तो रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन में भी आ जाएगा, ठीक है, लेकिन ये सारे एक एग्जाम्पल हो गए। These capacity developments efforts are centered on IMF core areas of expertise, ranging from taxation through central bank operations to the reporting of macroeconomic data. Such training also helps countries tackle cross-cutting issues such as income inequality, gender in, uh, uh, gender equality, corruption, inequality लिखना चाहिए था, जेंडर का भी, जेंडर इक्वालिटी थोड़ी प्रॉब्लम है, कैसे कैसे बातें करते हैं, corruption and climate change. Climate change का बेटा नाटक बहुत ज्यादा हो चुका है। मेंबर्स, एक फास्ट फैक्ट है, 190, headquarter Washington DC, America, America, United States of America, ठीक है, वहां पर है। कितने स्टेट्स है यूएसए में? 50 स्टेट्स है। तो वहां के वॉशिंगटन डीसी एग्जीक्यूटिव में 24 executive directors each representing a single country और ग्रुप ऑफ कंट्रीज। अमाउंट अवेलेबल अभी एक ट्रिलियन डॉलर इनके पास पड़ा है। करंट लैंडिंग अरेंजमेंट है 34 जने को पैसा देंगे। Recipient countries of emergency pandemic financing, 76 कम कंट्रीज को कोविड के टाइम पे इमरजेंसी फाइनेंसिंग की थी। प्राइमरी एम वो, अरे फिर आ गए, अरे बहुत देर हो गई थी, आए नहीं थे मॉनेटरी कॉपरेशन के लिए, ओहो International ट्रेड के लिए। ये तो भाई एग्जाम में आना चाहिए, इतनी बार इतनी बार पढ़ लिया ये वाली चीज तो। And payment difficult. IMF leadership, अभी मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जिवा, ये अभी एमडी हैं इसकी। फर्स्ट डेप्यूटी एमडी गीता गोपीनाथ, ये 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 अभी जी ट्वेंटी समिट में भी आई थी। ये इन पे सवाल आने की संभावना फिर ज्यादा हो जाती है क्योंकि अभी अभी जी ट्वेंटी समिट में भी भारत में आई थी, 18 G twenty summit in दिल्ली, ठीक है। अभी जी ट्वेंटी पे भी अपन बात करेंगे। फिर डिप्टी एमडी, एंटो साया, deputy MD Kenji Okamura and deputy MD बोली, बेस्ट नाम है बोली, कुछ नहीं बोली, ठीक है, बोली नाम ऐसे ही होनी चाहिए, ठीक है, कुछ तो प्रोनाउंस ही नहीं कर पाते। क्रिस्टलिना जॉर्जीविया, एंटोनिएट साया, केंजी ओकामुरा, तो चलो फिर ठीक है, वो बेस्ट है। इंडिया एट अ ग्लांस, तो भैया 2023 का प्रोजेक्टेड रियल जीडीपी भारत का परसेंटेज चेंज, मतलब जीडीपी हम ग्रो कैसे करेंगे, 5.9% से प्रोजेक्टेड है। अभी अभी न्यूज आई थी कि सर इससे बहुत ज्यादा बड़ा फिगर होने वाला है। डेट ऑफ मेंबरशिप दिसंबर 27 दिसंबर 1945 को भारत बन गया था। आर्टिकल 4 कंट्री रिपोर्ट दिसंबर 23 2022 को आई थी भारत पर। एसडीआर भारत को स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स कितने का ले सकता है भाई, ये thirty, uh, thirteen thousand six hundred sixty seven point three three million dollars ले सकता है। कोटा 13,114.4 ये हम लोगों ने पहले ही देख लिया था। और number of arrangement since membership 7। Data extracted from IMF website on 5 जून 2023, जब आईसीएसआई ने ये डेटा बनाया था। आईसीएसआई बहुत अच्छा काम करती है बेटा, ये सोर्स लिख देती है, ठीक है, मतलब आपको फ्रेश डेटा चाहिए तो आप इन सोर्स को देखोगे, I M F dot O R G slash external. Next हम स्टार्ट कर रहे हैं वर्ल्ड बैंक। अच्छा सुनो बेटा, यहाँ पे है ना मैं तुमसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, तुम अच्छे बच्चे हो, प्लीज एक अच्छा बच्चा जो ये पूरा वीडियो देख रहा है, प्लीज है ना एक काम करना ना यार, एक कमेंट में टाइमलाइन टैग कर देना ना। अगर किसी बच्चे को सिर्फ आईएमएफ देखना है तो वो टाइम स्टैम्प पे क्लिक कर लेगा, किसी को वर्ल्ड बैंक देखना है तो वर्ल्ड बैंक का टाइम स्टैम्प कर देगा। ये कर देगा क्या? अगर इतना टाइम पास मैं क्यों कर रहा हूं, ताकि तू यहाँ पे पॉज कर ले और एक बार ये वाला टाइम स्टैम्प दे दे, दे देगा पक्का पक्का। और बहुत बहुत thank you बोलूंगा अगर तूने ऐसा किया तो। तो देखें World Bank, World Bank international organisation affiliated with UN है, तो ठीक है, World Bank affiliated with the United Nations and design to finance project that enhance the economic development of the member states. Headquarter कहां पे है? ये भी वॉशिंगटन डीसी, आईएमएफ भी वॉशिंगटन डीसी, ये भी Washington DC. The bank is the largest source of financial assistance to developing countries, ये ध्यान रखना है, ये आ सकता है लार्जेस्ट सोर्स डेवलपिंग कंट्रीज के लिए। It also provide technical assistance and policy advice and supervises on behalf of the international creditors the implementation of free market forms reforms. Together with the IMF and the World Trade Organization, इसके बारे में बात करेंगे। It plays a central role in overseeing economic policy and reforming public institution in developing countries and define the global macroeconomic agenda. मतलब तीनों के साथ काम करता है, ठीक है, आईएमएफ, डब्ल्यूटीओ और वर्ल्ड बैंक, तीनों मिलके, तीनों मिलके एक सेंट्रल रोल निभाते हैं डेवलपिंग। वर्ल्ड बैंक का मेन काम डेवलपिंग कंट्रीज के लिए, ठीक है।
Five constituent institutions under World Bank, मतलब आईएमएफ तो आईएमएफ एक है, लेकिन वर्ल्ड बैंक के अंदर अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस हैं और केबीसी में भी ये सवाल आ चुके हैं बेटा। तो वर्ल्ड बैंक के फाइव कॉन्स्टिट्यूएंट्स कौन है, ठीक है, that share a commitment to reduce poverty. एक तो काम इनका क्या, इनका भी काम है reduce poverty, prosperity, increasing prosperity and sustainable growth and development. तीन काम तो आईएमएफ जैसे से ही लग रही है। तो पहला है IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, IBRD, ये पहला कॉन्स्टिट्यूएंट है इनका आईबी। वर्ल्ड बैंक के अंदर पांच कॉन्स्टिट्यूएंट, पांच अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन बोल दो वर्ल्ड बैंक के अंदर। पहला आईबीआरडी। आईबीआरडी का काम क्या है भैया? Sir, low provides loans at market rates, middle income developing countries and credit worthy lower income countries. दूसरा काम क्या, दूसरा कौन? IDA, International Development Association, interest free, वो तो फिर भी इंटरेस्ट ले रहा है, ठीक है, लोन एट मार्केट रेट, ये तो भाई interest free long term loans दे रहा है। Technical assistance and policy advice to low income developing countries in such area as health, education and rural development. तीसरा आईएफसी, ये सबसे पावरफुल, International फाइनेंस कॉर्पोरेशन, सबसे पावरफुल आईएफसी, ठीक है। Operating partnership with private investors, partnership करते हैं ये प्राइवेट, आपके और मेरे जैसे लोगों से भी कर लेंगे। Provides loans and loan guarantee and equity financing to the business undertakings in developing countries. MIGA, Multilateral Investment Guarantee Agency, MIGA, loan guarantee and insurance to foreign investors against loss caused by non-commercial risks in developing countries are provided by Multilateral Insure Investment Guarantee Agency. और finally, ICSID, International Center for Settlement of International Dispute, यहां पे लड़ाइयां चलती है, उसको ये सेटल कराते हैं, ठीक है। Settlement by conciliation arbitration of investment dispute between foreign investors and their host developing countries. World Bank की लीडरशिप के बारे में बात करें तो World Bank Group, David Malpass president है। International फाइनेंस कॉर्पोरेशन में मख्तार दियोप मैनेजिंग डायरेक्टर है। मीगा में Hiroshi Matano executive vice president. International Centre for Settlement of Investment Dispute मैकीना secretary general है। प्रायोरिटीज अगर हम देखें, प्रायोरिटीज अगर देखें, ठीक है, वर्ल्ड बैंक का क्या है, ये बात हम पहले भी एक बार कर रहे हैं। एक तो यार मेन प्रायोरिटी, मेन प्रायोरिटी तो क्या हुई सर, क्लाइमेट चेंज, ठीक है, climate change, poverty and inequality.
Are the defining issues of our age. The World Bank is uh, group is the biggest multilateral funder of climate investment in developing countries and intend to go further in helping countries reduce poverty and rise to the challenge of climate change. अभी G20 समिट में भी ये क्लाइमेट चेंज पे बहुत बात हुई थी, यूके और में भी इस पे बहुत बात हुई थी। भारत भी 2040 में नेट जीरो कार्बन एमिशन पे जा रहा है, मतलब हम क्लाइमेट चेंज को, और यूके ने 2050 का टारगेट रखा है। ये हमारे डेली करंट अफेयर में, मैं, मेरे न्यूज में ये आता है। क्या तुम लोग वो सुन रहे हो? नहीं तो सुनो, ये सारी चीजें जो यहाँ पे काम आती है वो वहां पे मैं आप लोग को बताता हूं। द वर्ल्ड बैंक, ये हो ही गया। फूड सिक्योरिटी, क्लाइमेट के बाद दूसरा इनका काम food security. The World Bank Group works with partners to build food system that can feed everyone everywhere every day by improving food security, promoting nutrition sensitive agriculture and improving food safety. The bank is a leading financer for food system. Leading financer है फूड सिस्टम का। ठीक है, नोट्स बन रहे हैं ना, भूल तो नहीं गए? भूल गए थे ना, जाओ जाओ नोट्स बनाओ पहले। फिर human capital project. Human capital consist of knowledge. क्या क्या ह्यूमन कैपिटल में क्या क्या चीजें आएंगी सर? नॉलेज आएगा, स्किल आएगा, हेल्थ आएगा, that people invest in and accumulate throughout their lives, enabling them to realize their potential as productive members of the society. Investing in people through nutrition, healthcare, quality education, jobs and skills help develop human capital and is the key to ending extreme poverty and creating more inclusive society. ये एग्जाम के लिए बेटा ये सब पढ़े पढ़े क्यों जा रहा हूं मैं एग्जाम में इस तरीके के सवाल आना वैसे भी बहुत टेढ़ा है। तुम लोग को, तुम लोग को जो नोट्स बनाने हैं वो जो कलर कलर खेल रहा हूं मैं वो उसके नोट बनाने। Human capital project is the effort, global effort to accelerate more and better investment in the people for greater equality and economic growth. As of October 22, 86, ये, ये देखो, ये एग्जाम के लिए हो गया। 86 countries at all income levels are working together at the World Bank Group on strategic approaches to transform their, transform their human capital outcome. 86 countries, October 22 का डेटा है। वर्ल्ड बैंक न्यूज में क्यों क्यों है? तो excerpts from the remarks of World Bank Group President David Malpass at the G20 Leaders Summit. ये पुरानी, ये 17 समिट की बात हो रही है। ये कौन से समिट? ये बाली इंडोनेशिया वाली G20 summit leaders summit जो थी ये 17 थी। इंडिया वाली जो अभी हुई दिल्ली में वो 18 थी। ठीक है, तो ये G20 बाली वाला, बाली इंडोनेशिया वाले समिट में इन्होंने वर्ल्ड बैंक के डेविड मलपास ने क्या बोला भाई, आओ देखते हैं।
तो developing world faces hunger, poverty, unsustainable debt, learning poverty above 70%. ठीक है, climate change makes all of those these burdens worse. Farmers face drought and floods. In poor countries, they face severe shortage of fertilizer and diesel. Underinvestment blocks access to electricity and clean water. Current global macro policies create a permanent drain of global capital, risking a long recession. The developing world needs much greater resources. The World Bank Group has achieved the largest increase in commitment in our history and greatly expand trade finance. It is not nearly enough. We are working to do more. ठीक है, कोई खास नहीं। बाली इंडोनेशिया सत्रहवीं समिट सत्तर परसेंट, सत्तर परसेंट की दिक्कत है साहब। ठीक है, इस पे भी हम नोट बना लेंगे। Developing world, hunger, poverty, unsustainable debt, learning poverty सत्तर परसेंट के ऊपर है। नेक्स्ट, अब आया जो वर्ल्ड बैंक का ही वन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट है, जो मैंने आपको बोला था सबसे बड़े कॉन्स्टिट्यूएंट है, International फाइनेंस कॉर्पोरेशन आईएफसी। यहां पर फिर से याद दिलाऊंगा, अच्छा अच्छा बच्चा प्लीज एक टाइम स्टैम्प डाल देना यार, ठीक है, उसी उसी कमेंट में जहां पे तूने पहले वर्ल्ड बैंक वाला डाला था, आईएमएफ तो चलो हमने स्टार्ट ही किया था, ठीक है, तो वो तो जीरो जीरो पे है, लेकिन वर्ल्ड बैंक ठीक है तुम लोगों ने डाल दिया था शायद ट्वेंटी नाइन समथिंग पे, twenty nine minutes twenty seven twenty eight second पे, ये थर्टी सेवन पॉइंट फाइव फाइव पे कुछ पे होना चाहिए, तो जो भी है, तो ये एक time stamp please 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 डाल दो। और, और आ जाओ, टॉपिक है हमारा International फाइनेंस कॉर्पोरेशन, जो कि वर्ल्ड बैंक का एक कॉन्स्टिट्यूएंट है आउट ऑफ फाइव कॉन्स्टिट्यूएंट्स। आइए हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं International फाइनेंस कॉर्पोरेशन की। तो more than six decades ago, few dozen countries have made a calculated bet on the transformative potential of the private sector in developing countries. याद है ना, आईएफसी प्राइवेट सेक्टर के साथ काम करता है। यहाँ पे they put up hundred million, यानी स्टार्टिंग में कितने पैसे से स्टार्ट हुआ ये IFC, hundred million capital establish IFC to reinforce the work of World Bank in spurring growth and development. Today, IFC is the largest, largest global development institution focused on the private sector. Private sector के लिए largest है, having delivered nearly ढाई सौ billion dollars. कितना पैसा दे चुके हैं यार ये अब तक, ढाई सौ billion dollars in financing to businesses in emerging markets. तुम भी कोई आइडिया वाइडिया निकालो, आईएफसी से पैसा वैसा लो। Throughout the, its history, IFC has introduced new approaches to meet the needs of developing countries. Initially, it helped to bring le- uh, leading multinational companies to developing countries beginning in nineteen fifty-seven. Beginning in nineteen fifty-seven.
When IFC invested alongside Siemens in Brazil, Brazil में Siemens के साथ इन्होंने, Siemens जो बहुत बड़ी कंपनी है उनके साथ इन्वेस्ट किया था। In addition, as businesses in the countries began to thrive, IFC deployed its staff to local markets to be closer to clients. Over time, IFC helped drive growth by providing investment and advice and by mobilizing resources from other capital providers. IFC consistently brought to bear a distinctive set of advantages in working up the private sector, uh, to end extreme poverty and boost shared prosperity. Shared prosperity is a word which I want you to remember. Shared prosperity. Shared मतलब सबका साथ हो, सबका विकास हो, shared prosperity. ठीक है, ये तो, ये तो सुना हुआ लग रहा है। A history of innovation, a mandate for global influence, an understanding of the, uh, demonstration effect of its action and determination to achieve measurable development impact. About IFC, तो IFC sister organization है किसकी? Of the World Bank के sister component है, World Bank का sister बोल रहे हैं, and member of the World Bank Group is the largest, largest global development institution focused exclusively private sector. बार बार एक ही बात चार बार लिखने में मजा आता है, बच्चों का कोर्स बढ़ा देते हैं फालतू में। In developing countries, the bank group has two goals. ये एक नई चीज आई, दो गोल क्या क्या है भाई IFC के, जो अचीव इनको कब तक करना है? 2030 तक करना है। पहला गोल IFC का एंड एक्सट्रीम पावर्टी, दूसरा ये शेयर्ड प्रोस्पेरिटी, मैंने बोला ना शेयर्ड, ठीक है, सबका विकास। IFC is an international financial institution that offers investment advisory and asset management services to encourage private sector development in developing countries. Okay, यहाँ पे कुछ एक फैक्ट्स आए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। IFC 1956 में बना दिया था, स्टैब्लिशिंग 57 में स्टार्टिंग हो गया था, बना 1956 से ही गया था। On a bold idea that provides private sector has potential to transform developing countries. Since IFC has expanded its horizon more than 100 countries, coining the term emerging markets and pioneering new markets such as sustainable bonds, the mission of IFC is advanced economic development by encouraging the growth of private sector in developing countries. IFC helps the countries to develop their private sector in variety of ways. कैसे कैसे private sector को मदद करती है कि भैया private sector को पैसा देती है, investing in private sector कैसे कैसे पैसा देगी, लोन्स के या इनके शेयर खरीद के, ठीक है, इक्विटी इन्वेस्टमेंट या डेट इनको, ठीक है, डिबेंचर वगैरह खरीद के या गारंटी इनकी बैंक में गारंटी देते हैं। Mobilizing capital from other lenders and investors through loan participation, parallel loans and other means, advising businesses and governments to encourage private investment and improve the investment climate. Since those are now, IFC has focused On a set of development goals that its projects are expected to target. Its goal are to increase sustainable agricultural opportunities. पहला गोल सस्टेनेबल एग्रीकल्चर अपॉर्चुनिटी, दूसरा health care, education, financing for micro finance and business clients, advance infrastructure, small businesses को एमएसएमई और जैसे इंडिया में हम फोकस कर रहे हैं रेवेन्यू एंड क्लाइमेट हेल्थ पे पैसा लगाएंगे। ये इनके दो बार तीन बार आपको पढ़ना है, इससे ज्यादा आपको पढ़ना नहीं है क्योंकि ये याद करने की कोशिश नहीं करेंगे बेटा हम। याद समझ में आया? याद करने की कोशिश नहीं करेंगे हम। चलो, लाइट थोड़ी कम लग रही थी ना, अब ठीक लग रहा है, अब ठीक लग रहा है। चलो आगे। The IFC is owned and governed. कौन ओनर कौन है भाई आईएफसी का? ओन्ड एंड गवर्न्ड कौन करता है इसको? Member countries, but has its own, खुद का क्या है, has its own executive leadership and staff that conducts its normal business operation. It is a corporation with whose shareholders are member governments that provide paid in capital and have a right to vote on its matters. Originally, it was more financially integrated. Originally, starting में तो, originally, ठीक है, starting में क्या हुआ? More financially integrated with the World Bank Group. But later, अब बाद में क्या हुआ? Originally क्या हुआ और बाद में क्या हुआ? तो IFC established separately and eventually became authorized to operate as a financially autonomous entity, make independent investment decision. Starting में वर्ल्ड बैंक के पीछे पीछे घूमता था, अब खुद का काम कर सकता है, ठीक है, अलग हो गया है। अलग मतलब है ग्रुप में ही, लेकिन ऑटोनोमस है, किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। It offers an array of debt and equity financing services and help companies face their risk exposure with refraining from participating in a management capacity. The corporation also offers advice to companies on making decisions, evaluating their impact on environment and society, and being responsible. It advises governments on building infrastructure and partnerships to further support private sector development. Functions IFC के मेन मेन पॉइंट यहां पे ध्यान रखने की कोशिश करेंगे। फंक्शंस क्या है? तो sir wide range of investment and advisory services देता है, helps business and entrepreneurs in developing countries meet challenges they face in the marketplace, offers innovative financial product to private sector projects in developing countries, also include loans for IFC's own account called A loans. A loans क्या है? Loans for IFC's own account, यानी खुद के इनके काम के लिए लोन लेते रहते हैं। Equity financing, quasi equity financing, quasi का मतलब ना पूरी इक्विटी नहीं हुई, थोड़ा इक्विटी थोड़ा डेट। सिंडिकेटेड लोन्स और B loans, A loans own loan, B loans syndicated loans मतलब कई जनों से मिलके एक ग्रुप बना के, एक सिंडिकेट बना के ये लोन देना। रिस्क मैनेजमेंट प्रोडक्ट, Partial credit guarantee. IFC often provides funding to financial intermediaries that on, on lend to clients, especially small and medium enterprises. It also provides advisory services. Next काम क्या? Advisory services that help build businesses. Much of IFC's advisory work is conducted by facilities managed by IFC but funded through partnership with donor government and other multilateral institutions. Other sources of funding include donor country trust funds and IFC's own resources. बस जितना ब्लू ब्लू किया हुआ है यहाँ पे बेटा, इसको इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी सर्विसेज और जो है वो एडवाइजरी वापस आ गया। Innovative financial product, A loan B loan जो है इसको थोड़ा सा अलग से कर लेना, इस पेज पे और कुछ ध्यान, ध्यान देने की जरूरत नहीं है। A loan, own loan, B loan, syndicated loan, ये ध्यान रखने की आपकी चीज है। It can provide a mix of financing advisory वापस से आ गया, that is tailored to meet the need of each project. Tailored loans दे सकते हैं, ठीक है, tailored financing. But the bulk of the funding as well as the leadership and management responsibilities lied with private sector owners and investor. Funding by International Finance Organization. तो IFC's first investment, पहला 1957 में पहला इन्वेस्टमेंट कितने का था सर? 2 मिलियन डॉलर का था। 15 year loan to help the local affiliate of German electrical equipment manufacturer Siemens build Brazil's first integrated assembly plant to supply. तो किसको दिया था भैया? सीमेंस जो कंपनी है, ठीक है, जर्मन इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है, इसको 15 साल का ये लोन दिया था 2 मिलियन डॉलर का। Many more loans in, uh, issued in different markets in the coming years. Financing steel products plants in India, Bharat में steel product plants in India and Pakistan, textile in El Salvador, cement production in Thailand. 1960, IFC first invested in Africa, $2.8 million package for the new, uh, Kilombero Sugar Corporation in Tanzania. ठीक है, अफ्रीका में भी 1960। IFC is an active issuer of ESG bonds, also known as ESG bonds का एक और नाम, ये ध्यान से, socially responsible investment. A subset of loan portfolio is funded through establishing green bond, ठीक है, program which finances climate friendly projects and social bond program which finances projects that aim to elevate social issue. Both programs are fully aligned to the capital markets and most, uh, referenced framework, the green bond principles and social bond principle. All projects financed by IFC must adhere stringent ESG standard. Adhere, follow करना पड़ेगा ESG standard and our sustainability framework which help our client to do business in sustainable way. ठीक है, ESG standards follow करना है। Under the funding program, IFC issues bonds in variety of market formats and countries. क्या क्या बॉन्ड देता है भैया? Variety of Bonds in a variety. क्या क्या वैरायटी है बॉन्ड्स की? Global benchmark bond, green and social bond, Uridashi notes, private placement and discount notes. In addition, IFC issues local bonds to develop domestic capital and facilitate local currency lending. ठीक है, ये तो easy. A brief on some of the funding instruments are discussed below. Benchmark and global bond क्या होते हैं सर? तो सबसे पहले ये IFC, IFC issues various benchmark and global bonds such as US, uh, US dollar benchmark bonds, US SOFR floating rate notes, bonds, Australian dollar public bonds, British pound sterling public bonds, New Zealand dollar public bonds. इस तरीके के ये बेंचमार्क ग्लोबल बॉन्ड्स हैं, दुनिया में कोई भी इनको खरीद बेच सकता है। Discount notes, IFC discount notes program was launched जून 2009 में ये प्रोग्राम लाया गया था। Provides an additional funding and liquidity management tool for IFC to support our, our trade finance and supply chain initiative and to expand the availability of short-term local currency finance. Our discount notes offer high quality short-term investment opportunity in US dollar and Chinese renminbi, China, China की currency renminbi. Green bond largest financer है, world's largest financer, climate smart project for developing countries. IFC was one of the earliest issuer of green bonds, launching a green bond program in 2010 to help catalyze the market and unlock investment for private sector projects to that support renewable energy and energy efficiency. ठीक, सिर्फ हाईलाइट हाईलाइट वाली चीज का नोट्स बन रहा है, वही एग्जाम में अपन दो बार तीन बार जो नोट्स तुम हाथ से बना रहे हो वही दो बार तीन बार पढ़ के जाओगे। MTNs and structured notes. IFC aims to maintain the position as an active and flexible issuer of plain vanilla and structured notes. Our structured notes offer investors a yield pickup and can accommodate investor needs. Impact notes. IFC, one of the world's largest financer of climate smart projects for developing country since 2005. When we started to track climate smart component of our investment and advisory service, IFC has provided more than 28 billion long-term financing and raised over 22.3 billion in core mobilization through partnership with investors. IFC was one of the earliest issuer of green bonds launching. ये तो हो ही गया था, ठीक है, ये हो ही गया। IFC currently allows interest rate linked, foreign exchange linked, index, equity index linked and commodity linked floating rate notes. Uh, Bermudan and European callable and hybrid notes. ये सब याद करो तो ठीक, नहीं मेरे हिसाब से तो बिल्कुल भी नहीं। मिनिमम साइज ये जरूर याद करना है, 3 million equivalent to the maturities ranging from 1 to 30 years.
IFC has an active buyback program serving as a liquidity backdrop for IFC issuance. Next है हमारे लिए सोशल बॉन्ड। सोशल बॉन्ड के बारे में आइए बात करते हैं। IFC social bond program launch in 2017, शायद ये सबसे लेटेस्ट, सबसे लेटेस्ट में यही आएगा। Offers bond investors an opportunity to allocate investment to achieve a certain SDG, SDG special drawing जो राइट्स होते हैं उनका group, certain SDG without any additional credit risk that of IFC, a triple A rated issuer. Proceeds from bonds go towards financing select projects from IFC's banking on women and inclusive business programs which benefit underserved population in emerging markets, including women and low-income communities. Bakwas, bakwas, bakwas. IFC is a frequent issuer of social bond in public and private market in varieties, in various currencies and tenors. The social bond program aligns with the social bond principles published by the International Capital Market Association. IFC strategic alignment with SDG. IFC seeks create to create market through several ways by demonstrating successful innovative business model that can be replicated, stimulating competitiveness through efficiency gain, cost and price reduction, new market entrance by improving business, uh, regulatory framework to enable improving business regulatory framework to enable the development and growth of vibrant, uh, private sector in sustainable manner, building capacity and skills that open new market, enable IFC to achieve impact beyond what it is obtained with uh, financing from IFC's own balance sheet. IFC is playing a key role in World Bank Group maximizing finance for development approach to meet the ambitious SDG. There is a need to expand the role of private sector and mobilize private capital. Bakwas. Together with the World Bank and MEGA, IFC is working on the initiative by focusing on mobilizing private solution for developing and ये भी बकवास। IFC contributes SDG, ये important. IFC contributes to the SDG two pathways, कैसे? Project outcome, market creation. Project outcome, market creation से ये SDG जो है इसके साथ काम करता है। IFC measures reports on project outcome, including the direct impact on stakeholders, including customer, supplier, uh, government and other community, indirect बकवास, बकवास, बकवास। In addition, IFC projects assess, create. IFC बहुत ज्यादा दे रखा है, इतना पढ़ना ही नहीं है, सिर्फ हाईलाइट हाईलाइटेड आप लोग पढ़ के जाएंगे। यहाँ पे फिर से याद दिला रहा हूं, एक टाइम स्टैम्प तो बनता है। क्यों? क्योंकि अब हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं, एसियान। एसियान, इसके बारे में बचपन में पढ़ा होगा आपने एसियान के बारे में, ये स्टार्ट करने जा रहे हैं। रेडी?
So the Association of South East Asian Nation, South East Asian मतलब इंडिया के आसपास के हमारे सारे साउथ ईस्ट एशिया जिसको कहते हैं उनकी बातें कर रहे हैं एशिया। तो the Association of South South East Asian Nation और एशियन वो स्टैब्लिश कब भाई, एशियन बनी कब, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, स्टैब्लिश्ड ऑन 8 अगस्त 1967। तुमने ध्यान दिया क्या? पहली बार एग्जैक्ट डेट तुमको यहां पे दी है किसी भी इंस्टीट्यूशन की फॉर्मेशन के लिए। तो जी हाँ, ये एक बिल्कुल भी, आ, बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीज ये है। उसके बाद कहां पे, बैंकॉक, थाईलैंड, वेरी नाइस। फिर with signing of the ASEAN declaration, Bangkok declaration by founding countries of ASEAN, namely Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand. तो इसको और किस नाम से जाना जाता है? बैंकॉक डिक्लेरेशन के नाम से ये एक आ सकता है, ठीक है, बैंकॉक डिक्लेरेशन। करंट मेंबर में कौन कौन है भाई एशियन के? करंट में ये तो फाउंडिंग मेंबर थे, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, ये फाउंडिंग, इसको प्लीज थोड़ा सा ध्यान दे लेना, ये फाउंडिंग है। तो अभी कौन है सर करंट मेंबर्स की अगर अपन बात करें तो सर करंट में, में Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Cambodia, Laos, Myanmar and Vietnam, ये अभी एशियन के मेंबर है। ब्रुनेई दारुसलाम जो है उसने ज्वाइन किया 7 जनवरी 84 को, वियतनाम 28 जुलाई 95, लाओ पीडीआर, म्यांमार 23 जुलाई 97, कंबोडिया 30 अप्रैल 99, making up 10 member states of 10 member states of ASEAN. Uh, His Highness, His Excellency Doctor Kao Him, uh, Kao Kim Hourn is the Secretary General of ASEAN. तो member Brunei Darussalam, Malaysia, Singapore, Cambodia, Myanmar, Thailand, Indonesia, Philippines, Vietnam and Lao PDR. Aim and purpose क्या एशियन क्यों बना रखा है? तो भाई एशियन डिक्लेरेशन जो है एम्स, उसके एम एंड पर्पसेस क्या है, ये सबके सेम ही होते हैं। Economic growth, social progress, cultural development in the region through joint endeavors in the spirit of equality and partnership in order to strengthen the foundation for a prosperous and peaceful communal community in Southeast Asian nation, to promote regional peace, regional peace and stability through, uh, through adding, abiding respect for justice and the rule of law in relationship with countries of the region and adherence to the principles of United Nations Charter, promote active collaboration and mutual assistance on matters of common interest in the economic, social, cultural, technical, scientific and administrative fields. Provide assistance Training and research facilities in educational, professional, technical and administrative, collaborate agriculture and industries, expansion of their trade and uh, including study of the problems of international uh, commodity trade, ठीक है, South East Asian studies को promote करना and maintain close and beneficial cooperation with existing regional organization जिनका similar aim purpose हो। Charter, Asian Charter. तो the Asian Charter serves as the firm foundation in achieving the Asian community by providing legal status and institutional framework for ASEAN. It also codifies ASEAN norms. एक तो लीगल स्टेटस देता है भाई ये, दूसरा codify ASEAN norms, rules and values, set clear target for ASEAN presence, accountability and compliance. ASEAN Charter enter, uh, entered into force on 15 December 2008 at the presence of ASEAN foreign ministers at the ASEAN Secretariat in Jakarta. Secretariat कहां पे है भाई ASEAN की? जकार्ता पे है, Indonesia. With the entry uh, into force of the ASEAN Charter, ASEAN will henceforth operate under new legal framework. New legal framework क्या है? Establish number of new organ to blue, boost its community building process. In effect, ASEAN Charter is legally binding agreement among the 10 legally binding. ये सब चीजें आप दूसरी जगह दूसरे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं सुनते हो बेटा। लीगली बाइंडिंग अग्रीमेंट 10 मेंबर के साथ। It will also be registered with secretariat, registered with secretariat of the UN pursuant to the Article 102 paragraph 1 of the Charter of United Nations. Importance क्या है? New political commitment, uh, new and enhanced commitment, new legal framework, new ASEAN bodies, two newly op- uh, new openly recruited DSGs, more ASEAN meetings, more role. ठीक है, ये तो बकवास बकवास। ASEAN Summit. The ASEAN Summit is the highest policy making body, highest policy making body in ASEAN, comprising of headquarter, head of the state of the government of ASEAN members. ASEAN Summit is held held twicely, twice annually. Uh, summit is held twice annually at the time to be determined by the chair of the ASEAN Summit in consultation with the ASEAN member. बहुत ज़्यादा frequency यार, twice annually. The summit is to be hosted by the ASEAN member state holding the ASEAN chairmanship. The first ASEAN Summit, Bali, Indonesia, 23 24 February 96, 1976. 40 40th ASEAN Summit, 11 November 2022, Kingdom of Cambodia chairmanship. The summit was chaired by uh, Samdech Akka Moha Sena Padei Techo Hun Sen. लो नाम याद करो। <laughs> Samdech Akka Moha Sena Padei Techo Hun Sen, Prime Minister and the, uh, of the Kingdom of Cambodia, and convened in accordance with the ASEAN Charter. Chairmanship, chairmanship rotate annually होता है। Alphabetical order of English names of the member state, ये सही है। The member state assuming the chairmanship shall chair the ASEAN Summit and related summits, the ASEAN Coordinating Council, three ASEAN Community Council, relevant ASEAN secretarial ministerial bodies and senior official, and the Committee of Permanent Representative, Article 31 of the ASEAN Charter. Chairmanship में ही member holding chairman and promote enhance interest of and well-being of ASEAN, including efforts to build ASEAN community through pol- policy incentive, coordination, consensus, cooperation. तो ये ट्रिपल सी तो तुम लोग याद रख सकते हो। Ensure the centrality of ASEAN, ensuring ensure an effective timely response to urgent issues of crisis situation affecting ASEAN. Go, uh, providing its good offices and such other arrangements to immediately address these concerns. Represent ASEAN in strengthening, promoting close. ठीक है। Carry out task and fact, uh, functions as mandated. ठीक है। एशियन न्यूज में क्या है? अब यहाँ पे एग्जाम में तुम्हारे लिए एशियन रिलेटेड कोई चीज आ सकती है, वो ये येलो डब्बे में जो दिए हुए हैं ना बेटा, ये चीज एग्जाम के लिए थोड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ये येलो और रिफ्लेक्ट मार रहा है, अभी थोड़ा ठीक लग रहा है। ये तुमने बताया नहीं, हेयर स्टाइल कैसी लग रही है? <laughs> आओ तो Asian in news, ASEAN chairmanship 2023 की, ठीक है, 2023 की इंडोनेशिया के पास, 40 and 48 first ASEAN summit and related summit, Cambodian Prime Minister Hun Sen handed over hammer to President Joko Widodo as the symbolic handover of ASEAN presidency from Cambodia to Indonesia. Indonesia is honored to be chair of the ASEAN in 2023. Chairmanship of Indonesia will adopt the theme. Theme क्या है ASEAN matters का? Epicentrum of growth. ये थीम है 2023 का, इस पे सवाल आ सकता है, एपिसेंट्रम ऑफ ग्रोथ। नेक्स्ट, फिर से याद, एक टाइम स्टैम्प चाहिए किसके लिए? क्योंकि ब्रिक्स आ रहा है। भाटे ब्रिक्स है? नहीं नहीं नहीं, ईंट नहीं, BRICS, B R I C S, BRICS. जल्दी जल्दी एक टाइम स्टैम्प दो, जल्दी जल्दी टाइम स्टैम्प दो और हम आगे चलते हैं। इनफॉर्मल ग्रुप है, मतलब लीगल स्टेटस ऐसा कुछ नहीं है। क्या क्या है इसमें? Comprising of Federal Republic of Brazil, Russian Federation, Republic of India. जी हाँ, भारत का ऑफिशियल नेम अभी तक, जिस दिन ये लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है उस दिन तक तो है क्या?
गणतंत्र जो है, भारतीय गणतंत्र, Republic of India, the People's Republic of China and Republic of South Africa. B Brazil, R Russia, I India, C China and S South Africa. In 2006, the foreign ministers of Brazil, Russia, India, China met for the first time on the sidelines of UN General Assembly, marking the beginning of BRIC. BRIC अभी तक B R I C S नहीं आया है, ठीक है, ब्रिक्स नहीं बना है, ब्रिक बना है 2006। 2009 में BRIC leader first meeting Russia में, BRIC cooperation to summit level, cooperation था फिर अब समिट लेवल पे ले गए। 2011 South Africa officially becoming a member, तो ब्रिक्स ईंटें बन चुकी है। 2009 BRIC leader have convened formal 14 meeting and 9 informal meeting of BRICS हो चुकी है। 2016 India became the head of association BRICS का। 2016 में culmination of its presidency was the eighth summit, eighth summit of BRICS में इंडिया प्रेसिडेंट बना था, which was held in the Indian state of Goa 15-16 अक्टूबर को। इस मोटो क्या था भाई इस समिट का? Formation of popular, inclusive and collective decision. The leader of five countries signed the Declaration of Goa, इसको गोवा डिक्लेरेशन बोलेंगे, which expressed the coherent position on issues related to the development of the association and critical issues. At the summit in Goa, the issues of energy, trade, banking, cooperation, agriculture, space utilization and common spaces, health, education, development and humanitarian contact, and tourism. The fight against poverty, social inequality were discussed. In addition to the declaration was signed a number of secret, uh, sectoral arrangements. BRICS is an important group bringing together major emerging economies, emerging major economies, emerging economies, uh, from the world, comprising of 40% of the world population, 24% of the GDP, 16% share in the world trade. तो बेटा दुनिया ऐसे छोटे-छोटे, uh, सेक्टर्स के अंदर बटी हुई है। BRICS countries have, uh, been the main engine for grow, uh, global economic growth over the years. Over a period of time, BRICS countries have come together to deliberate on the important issues under the three pillars of the political security. तीन पिलर क्या क्या है? तीन pillar, political and security, economic and financial and cultural and people exchanges. Over the past 16 years, since the establishment of BRICS, the foundation of the cooperation has been consolidated and the areas of cooperation have been expanded. It has become an all-round multilateral, multi-level framework with BRICS Summit providing a leading role supported by BRICS meeting ministers of foreign affairs and meeting of national security advisors.
Carrying out practical, uh, cooperation in dozen of areas such as economy, trade, finance, science and technology, industry, agriculture, culture, education, health, think tanks, and friendship cities. With the growth strength of five countries, BRICS cooperation has deepened and become more tangible. The influence of BRICS cooperation has gone beyond the five countries and become constructive, constructive force for boosting world economic growth, improving global governance. बकवास. In recent year, influence of बकवास, the BRICS countries, fairness, बकवास, ये सब कुछ नहीं। जो हाईलाइट किया है ये, ये, ये चीजें पे आप नोट्स बनाएंगे जो हाईलाइट किया है, और कुछ मेरे हिसाब से तो पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। This has not only enhanced the say of emerging, uh, market countries, also BRICS important platform for promoting South-South, uh, cooperation. BRICS cooperation has been widely recognized by developing countries, and its status and role in multilateral mechanisms such as UN, G20, World Bank, IMF has been rising. The world must unite to one, uh, as one to decisively confront global challenges. Corrective action must begin with the reform of the institution of global governance. BRICS, ठीक है। Shri Narendra Modi, Honorable Prime Minister of India, 13th BRICS Summit was held under the chairmanship of India. Chairship on 9th September 2021. Third time India hosted BRICS Summit. पहले 2012 और 2016 में भी हुआ था। The theme of the summit chosen by India was BRICS at 15, intra-BRICS cooperation for continuity, consolidation and consensus. The agenda items covered further cooperation in combating COVID-19, promoting pragmatic cooperation and addressing global and regional hotspot issues. The New Delhi Declaration, अब यहाँ पे भी न्यू दिल्ली में हुआ तो न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन जी ट्वेंटी में भी इसको, अ, न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन बोला जा रहा है क्योंकि दिल्ली में हुआ। यहाँ पे भी New Delhi Declaration was adopted after the summit, which summarized the achievement of BRICS cooperation in various fields and expressed the common BRICS vo- voice on strengthening cooperation in public health, vaccines, क्योंकि कोविड नाइनटीन के बाद हुआ था तो वैक्सीन भी इंपॉर्टेंट चीज है, promoting world economic recovery, implementing 2030 agenda for sustainable development, safeguarding world equity and justice. ये, ये New Delhi Declaration of BRICS 13th BRICS Summit में हुआ। 14th समिट कहां पे? चेयर चाइना के पास गया। 14th समिट ऑन जून 23 2022 को हो गई। थीम 14 समिट का था foster high quality BRICS partnership, usher a new era of global development. As the BRICS chair of 2022, China looks forward China looks forward to working with BRICS partner and make uh, full use of 14 BRICS summit to promote BRICS spirit of openness, inclusiveness and win-win cooperation, strengthening practical cooperation. तो इंडिया से कहां चला गया? बी आर आई, आई के बाद गया सी, ठीक है। 15 ब्रिक्स समिट साउथ अफ्रीका के पास जाएगा, ये भी अल्फाबेटिकली चल ही रहा है हमारा। जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में हो चुका 22 से 24 अगस्त 2023 को 15th ब्रिक्स समिट। नेक्स्ट वापस से सांस लो और एक नया, एक नया आ, आ चुका है ग्लोबल एसोसिएशन। क्या है ये? सार्क। टाइम स्टैम्प बन गया पक्का। टॉपिक है South Asian Association for Regional Cooperation, SAARC. आइए इसे देखते हैं। तो सार्क स्टैब्लिश हुआ signing of SAARC charter in Dhaka on 8 December 1985, Dhaka Bangladesh. SAARC में कितने मेंबर? 8 मेंबर है। कौन कौन है सर? अफगानिस्तान है, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। तो बहुत कम होता है बेटा जब इंडिया और पाकिस्तान सेम किसी ऐसे ग्लोबल एसोसिएशन में रहते हैं जो इतना बड़ा होता है। तो जी हाँ, सार्क में है, यूएन में तो है ही, ऑफ कोर्स है ही। The secretariat of association Kathmandu में 17 जनवरी को 1987 को सेक्रेटेरिएट, सार्क सेक्रेटेरिएट कहां पे? काठमांडू, नेपाल। ऑब्जेक्टिव क्या है भाई साहब इसका? Welfare of people of South Asia, improve quality of life, accelerate economic growth, social progress, cultural development, individuals को opportunity to live in dignity, full potential, collective self reliance, ये सब इनका South Asian Association for Regional Cooperation. एक दूसरे की दिक्कतें समझो, one another's problem, mutual assistance of economic, social and cultural, technical, scientific field, ये सब होता नहीं है लेकिन चलो ठीक है। International फोरम ये ठीक है, कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं, ये एक important. Bilateral and contentious issues जैसे लड़ाइयां are excluded from the deliberation of the association. लड़ाइयों के मुद्दे यहाँ पे बातचीत नहीं किए जाते बेटा, लड़ाइयों वाले मुद्दे पे जैसे कश्मीर वश्मीर की बातें यहाँ पे नहीं होंगी। His Excellency Esala Ruwan Vika Weerakoon of Sri Lanka assumed the office of Secretary General of SAARC on 1 March 2000। Sri Lanka assumed office SAARC का एक मजा 1 मार्च 2020। सार्क चेयरमैन करंट चेयर है नेपाल, कब तक रहेगा ये? 2014 से टिल डेट।
चलो सार्क के बाद इतना ही आया जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी फिर से pause, time stamp, time stamp के बाद मेरे को एक चीज और चाहिए, अगर तुम थोड़ी सी हेल्प और कर सको तो यार याद करो जी ट्वेंटी पे अराउंड 25 मिनट का मैंने एक अलग से major updates on G twenty दिया था, उसका भी एक लिंक यहाँ पे अपन पोस्ट कर देते हैं, क्योंकि मेजर अपडेट्स अपन ने जी ट्वेंटी के जो यहाँ पे भी हम काफी सारे करने वाले हैं वो वहां पे कर लिए थे। आइए जी ट्वेंटी के बारे में बातचीत करते हैं। बस एक बात याद दिलाना चाहूंगा कि जी ट्वेंटी पे सबसे ज्यादा सवाल आने की उम्मीद है इस बार 4 नवंबर वाले तुम्हारे CSEET के एग्जाम में। तो आइए G twenty group of twenty is the premier international forum for global economic cooperation, forum for global economic cooperation. Participant 19 countries है प्लस EU है। अब इसको, इसको आइडियली सर इसमें अफ्रीका भी आ चुका है, अफ्रीकन यूनियन भी आ चुका है, तो आइडियली तो ये जी ट्वेंटी वन हो चुका है, लेकिन इसमें अपन ने बात कर ही ली है। मेंबर कौन कौन है सर? मेंबर है Argentina, Australia, Brazil, Canada, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Korea, South, South, North नहीं, ठीक है, Mexico, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey या तुर्की है, UK, US and European Union, ठीक है, यूरोपियन यूनियन के 27 देश भी यहां पे है और 55 हमारे उसके हो गए अफ्रीकन यूनियन के। अब in addition leaders of, uh, invited countries and representatives of, uh, invited guest international organization participate in the summit with leaders from the G20. इसमें स्पेन, स्पेन को परमानेंट इनवाइट है, ठीक है। G20 summit is formally known as Summit of on Financial Markets and World Economy, formerly known as Summit on Financial Market and World Economy, as the premier forum for international economic coopera-, uh, cooperation agreed by leaders at the Pittsburgh Summit in September twenty-nine, uh, 2009, representing more than eighty percent, 80% Global GDP, G20 continuous effort towards achieving the robust global economic growth. As globalization progresses and various issues become more intrinsically intertwined, the recent G20 summit have focused not only on macro economy and trade, but also on wide range of global issues which have an Im- immense impact on the global economy, such as development, climate change, and energy, health, counterterrorism, as well as migration and refugee. The G20 has sought to realize an inclusive and sustainable world through its contribution towards Bakwas. The host country G20, हाँ, host country of the G20 summit leads the group over the course of one year from December the following November. तो 30 नवंबर, 1 दिसंबर से, ये 1 दिसंबर से 30 नवंबर है, ये भी हमने उस बड़े वाले जो हमारा था अब मेजर अपडेट ऑन G20 उसमें बात करी थी। As the G20 presidency, the G20 presidency also organizes relevant ministerial and working group meeting. Sherpa track, finance track, याद है तुम लोग को ये सब कुछ बात। History of G20 after the Asian financial crisis 97-98 का, it was acknowledged as the participation of major emerging market countries in the uh, is needed in the discussion of international financial system. G7 finance ministers agreed to establish the G20 ministers and the central G20 finance minister and central bank in 1999. तो यहां तक तो finance ministers और गवर्नर, सेंट्रल बैंक गवर्नर ही मिलते थे यार। बाद में ये G7 से G8 हुआ, फिर G7 हुआ, फिर G20 हुआ। The G20 finance minister and central bank governors meeting were centered on major economic and monetary policy issues amongst major countries in the global financial system and aimed at promoting cooperation towards achieving stable and sustainable bakwas. Participating members in the meeting were the same of the current G20. ठीक है, नवंबर 2008 में लेकिन कुछ हुआ कि सर ये फाइनेंस फाइनेंस मिनिस्टर और ये लोग तो रहेंगे ही, ठीक है, इसके अलावा हेड ऑफ द स्टेट्स आ गए। The inaugural G20 summit was held in Washington DC in response to the global financial crisis that occurred in the wake of the collapse of Lehman Brothers. G20 meeting of finance minister and central bank was upgraded to the head of the state level. ठीक है, यहाँ पे ठीक है प्राइम मिनिस्टर और जो है या जो भी डिक्टेटर्स है या जो भी हेड है, प्रेसिडेंट्स हैं, उनके लेवल का हो गया। As the forum of leaders from major developed and emerging market countries. सितंबर 2009 जो समिट हुआ था Pittsburgh, where leaders designated to uh, designated G20 as the premier forum for economic uh, international economic cooperation. From there on, summit meetings were held.
Semi annually until 2010 and annually, पहले सेमी एनुअली साल में दो बार की मजाक है, सारे लीडर साल में दो बार आएंगे, इसीलिए annually from 2011 onwards. G20 holds a strategic role in securing future global economic growth and prosperity. Together, the G20 members represent around 80% of the global GDP, 75% of the global trade, two-thirds of the world population. Each year, the presidency invites the guest countries which take full part in the G20 exercise. Several international and regional organizations also participate, granting the forum an even broader representation. तो यूएन और ये इनफैक्ट अभी दुनिया का सबसे बड़ा ये मीटिंग्स होती हैं, बहुत शानदार होती है। 1999 में जी ट्वेंटी बना था, 2000, लेकिन उस समय फाइनेंस मिनिस्टर और, आ, सेंट्रल बैंक गवर्नर्स जो थे वो मिलते थे। 2008 से जो है लीडर्स मिलने लगे। G twenty founded in 1999 after Asian financial crisis as the forum for finance minister and central bank. इस समय तो सिर्फ finance minister and central bank governor मिलते थे, लेकिन बाद में क्या हो गया, 2007 financial crisis, global economic premier for forum of international cooperation, यानी leaders, world leaders, heads of the state मिलने लग गए। कौन मिलने लग गए? हेड्स ऑफ द स्टेट और government. G twenty held annually under the rotating presidency है, मतलब एक के बाद दूसरा प्रेसिडेंट बनेगा। तो G twenty initially focus largely on broad macroeconomic issues, but it has since expanded its agenda to inter alia include trade, climate change, sustainable development, health, agriculture, energy development, uh, anti-corruption भी है। How G20 works, काम कैसे करते हैं? तो sir, presidency rotates every year among its member, with the country that holds the presidency working together with its predecessor and successor, also known as troika. तीन का करंट, पुराना, नया, तीनों का ट्रियोका है, ठीक है। अभी करंट, अभी इंडिया प्रेसिडेंट था, ठीक है, तो अभी ट्रियोका जो होगा तो इंडोनेशिया जो पुराना वाला था, करंट इंडिया, और इसके बाद इंडिया ने दी ये प्रेसिडेंसी ब्राजील। ये ट्रियोका, ट्रॉयका, ट्रॉयका, ट्रियोका नहीं, ट्रॉयका कंट्रीज हैं, ठीक है। G twenty no permanent secretariat, जैसे कुछ का काठमांडू में हो गया या श्रीलंका हो गया या कुछ भी, तो कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है। Agenda and the work coordination are completed by G twenty leaders, personal representative, जिनको शेरपा बोला जाता है, जी ट्वेंटी लीडर्स के पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव्स, ठीक है, इनको क्या बोला जाता है? शेरपा। शेरपा ट्रैक भी है कि ये एक सारे काम करवाते हैं। Together with finance minister and central bank governor. The pinnacle of the G twenty work in e-, uh, each cycle is to communicate expressing members' commitments and vision for the future, drafted from the chosen recommendations and deliverables from ministerial meetings and other work streams. ये अभी ट्रायो, ट्रायो का, ट्रायो का इंडोनेशिया 2022, इंडिया 2023, ब्राजील 2024।
जी ट्वेंटी न्यूज में क्यों है भाई? तो जी ट्वेंटी लीडर्स समिट 2023 की जो है, जो भारत में हुई थी, 18वीं समिट थी, eighteenth G twenty head of the state and government summit 9-10 सितंबर को विल नहीं हो चुकी, इसके इसीलिए तो इस पे बात की थी न्यू दिल्ली में। Summit culmination of G twenty processes throughout minister बकवास। जी ट्वेंटी लीडर्स डिक्लेरेशन अडॉप्ट हो गया, हो गया डिक्लेरेशन अडॉप्ट, दिल्ली डिक्लेरेशन बोलते हैं, ठीक है। इससे पहले वाला इंडोनेशिया जो ब्राजील बाली में हुआ था वो नहीं हुआ था। लोगो एंड थीम, इस पे भी हम लोगों ने बात की ही थी। वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family one future, Bharat 2023 India. G twenty logo inspire कहां से हुआ है? हमारे तिरंगे से हुआ है, हमारे नेशनल फ्लैग से हुआ है, जिसमें saffron, white, green and blue, ये अशोक चक्र जो है वो ब्लू से है। तो the juxtaposes planet earth, juxtapose मतलब इसके ऊपर इम्बाइड कर दिया, with a lotus, India's national flower, reflect growth amid challenges. The earth reflects India's pro-planet approach, इसीलिए वन अर्थ वन फ्यूचर बोला गया है, ठीक है। To life, one in perfect harmony with nature. Below is the G20 logo, Bharat, written on Devanagari script. Theme, Vasudhaiva Kutumbakam, one earth, one family, one future. Is drawn from the ancient Sanskrit text of Maha Upanishad. Essentially, the theme affirms the value of all life, human, animal, planet, and microorganisms, and their interconnectedness on the planet Earth and the wider universe. The theme also spotlights life, lifestyle of environment with its associated environmentally sustainable and responsible choices both at the level of individual. छोड़ो. The logo and the theme together convey powerful message. G20 India की प्रेसिडेंसी में, which is striving for just and equitable growth for all in the world as we navigate through these turbulent times in the sustainable, holistic, responsible and inclusive manner. They represent a unique Indian approach to our G20 presidency of living in harmony with the surrounding ecosystem. For India, the G20 presidency also marks Amrit Kal, the 25-year period beginning from 75th anniversary of its independence on 15th August 22. Amrit Kal चल रहा है हर 25 साल, leading up to the centenary of its independence towards futuristic, prospective, inclusive and developed society distinguished by a human-centric approach at its core. Work stream बेटा यहाँ पे देखो, Sherpa track, finance track, engagement group, तो दो ट्रैक पे, दोनों ही ट्रैक पे काम होता है। शेरपा ट्रैक पे कौन कौन, जो शेरपा है, ठीक है, इनके बारे में भी अपन ने बात की थी, मिस्टर खान।
तो शेरपा ट्रैक में क्या क्या काम करते हैं? Agriculture, anti corruption, culture, digital economy, disaster reduction, risk reduction, development, education, employment, environment and climate sustainability, energy transition, health, trade and investment, tourism पे यहाँ पे बात होती है। फाइनेंस ट्रैक पे किस पे बातें होती है? Finance working group, international financial architecture, infrastructure working group, sustainable financing working group, global partnership for financial inclusion, joint finance and health task force, FATF और ये सब भी। International टैक्स वो तो यूएन के अंदर आ जाता है। International taxation agenda, financial sector issues. फिर एंगेजमेंट ग्रुप में बिजनेस 20 की मीटिंग होती है, सिविल 20 की, लेबर 20 की, पार्लियामेंट 20, साइंस 20, SAI 20, startup 20, think 20, urban 20। G twenty जो सत्रहवीं मीटिंग थी जो बाली में इंडोनेशिया में हुई थी, जो डिक्लेरेशन अडॉप्ट नहीं हो पाया था, तो 16 नवंबर 2022 PM Narendra Modi visited Bali Indonesia 14 से 16 नवंबर 2022, 17th G20 summit at the invitation of President of Indonesia, His Excellency Mr. Joko Widodo. During the Bali summit, G20 leaders deliberated ex, uh, extensively upon key issues of global concern under the summit theme. उस समय थीम क्या थी? रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर। ये हमारी थीम थी, recover together and recover stronger की। 3 working sessions were held, will held नहीं, were held uh, as a part of G20 agenda, food and energy security, health, digital transformation. The leaders promised to take coordinated action to address food security challenges and applaud Black Sea Grains Initiative. They also agreed to, uh, pursue efforts to limit the global temperature. जो भैया ये 1.5 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो रहा है, इसको लिमिट करेंगे। Uh, 2015 Paris agreement on climate change, जिससे यूएस बैक डाउन हो गया था, पहले साइन किया लेकिन यूएस पीछे चला गया। In his address on digital transformation, PM Modi highlighted the role of India in global financial inclusion. Leaders recognized the importance of digital transformation in reaching sustainable goals. Leaders across world expressed their continuous commitment. बकवास, बकवास, बकवास. They welcomed, established new financial intermediary fund. ठीक है, कुछ भी नहीं यहाँ पे, क्योंकि अभी करंट वाला जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर क्या बचा? BIMSTEC, the Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economical Cooperation, BIMSTEC. 7 member states का ये ऑर्गेनाइजेशन है। Adjacent areas of Bay of Bengal, नाम में ही है Bay of Bengal, constitute continuous regional unity. 6 जून 97 को आया। बैंकॉक डिक्लेरेशन में कौन कौन है भाई इसके अंदर?
सेवन मेंबर स्टेट्स हैं sir, five deriving from South Asia including Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, Sri Lanka, two Myanmar and Thailand. Initially the economic bloc was formed with four member initially charged थे BISTEC, Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand economic cooperation, इस तरीके से ये चार थे, लेकिन फिर इसको बढ़ाया गया। फॉलो इंक्लूजन ऑफ म्यांमार का इंक्लूजन हुआ तो बैंकॉक में, तो Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand economic cooperation add में फिर नेपाल एंड भूटान भी आ गए सिक्स मिनिस्ट्रियल मीटिंग में, ठीक है। तो बे ऑफ बंगाल, इसका नाम ही नाम ही नाम ही बदल दिया, ये इंपॉर्टेंट है, नाम ग्रुप का चेंज कर दिया, Bengal initiative for multi sectoral technological economic cooperation. The regional group constitute a bridge between South and Southeast Asia and represents a reinforcement of relation among these countries. BIMSTEC has also established a platform for inter-regional cooperation SAARC and ASEAN members के बीच में। BIMSTEC का कुछ फैक्ट्स देख लो बेटा, अराउंड एक 1.5 बिलियन, साढ़े आठ बिलियन की दुनिया के पॉपुलेशन में से डेढ़ बिलियन तो इन कंट्रीज में ही है, बिम्स्टेक कंट्रीज में। 22% ऑफ ग्लोबल पॉपुलेशन, 2.7 ट्रिलियन की economy. Last year BIMSTEC members have been sustain average economic growth in members के कंट्रीज का ये रहा despite COVID-19 pandemic, global financial meltdown. The objective of building such an alliance was to harness shared and accelerated growth through mutual cooperation in different areas of common interest by mitigating the onslaught of globalization and by utilizing regional resource and graph, uh, geographical advantage. बकवास। Unlike many other regional grouping, BIMSTEC is sector-driven cooperative. Six sector है भाई इनके, इस पे काम करते हैं। Trade, technology, energy, transport, tourism, fisheries, क्योंकि ये सारे सी से कनेक्टेड है ना। नेपाल लैंडलॉक्ड हो गया, बाकी सी से कनेक्टेड है ही। For sectoral cooperation in late 97 it expanded to embrace 9, इसके अलावा 9 और ले आए, ये तो थे ही। कौन कौन से 9 और कौन कौन से आ गए sir? Agriculture, public health, poverty alleviation, counter terrorism, environment, culture, people to people contact, climate change, ये सब भी लेके आ गए। Being a sector driven grouping cooperation with BIMSTEC had initially focused on six sector in 97 and expanded in 2008. Subsequently, following the steps to rationalize, uh, reorganize sector and subsectors, cooperation were reorganized in 2021 with the following sectors, subsectors जो member states में हैं। कौन-कौन सा सेक्टर? पहला सेक्टर बांग्लादेश। बांग्लादेश भाई क्या देखेगा? Trade, investment, development. भूटान, ठीक है, environment, climate change. India भाई counter terrorism, transnational crime, disaster management, energy. Myanmar agriculture, food security. फिर Nepal people to people contact. Sri Lanka science, technology and innovation. Thailand connectivity. His Highness Mr. Tenzin Lekphell uh, assumed the office of the Secretary General of BIMSTEC on 6 November 2020. Third BIMSTEC Secretary General है। भूटान। पर्पस क्यों बनाया गया भाई BIMSTEC? Rapid economic development, review of the areas of cooperation, growth and social progress in the Bay of Bengal region, equality and partnership, educational, professional and technical spheres. Eradicate poverty BOB region से बस। बिम्स्टेक न्यूज में क्या है कि sir joint working group counter terrorism का ये भारत के पास है, ट्रांस नेशनल क्राइम न्यू दिल्ली पे, क्योंकि ये इनका भारत के पास है। The tenth meeting was held in New Delhi बारह तेरह जनवरी 2023। पार्टिसिपेशन ऑल मेंबर स्टेट्स का था। Meeting discussed traditional and emerging non-traditional security threat in the region and made recommendations on range of issues for enhancing cooperation and collaboration in countering terrorism and transnational crime in the region. Financial experts from BIMSTEC member states meet to discuss the establishment of BIMSTEC Development Fund. Ad hoc expert group बनाना चाह रहे हैं सर ये, ठीक है, डेवलपमेंट फंड बनाना चाह रहे हैं। वर्चुअली हुई थी ये मीटिंग ढाका, ठीक है। एक्सपर्टीज इन्होंने एडीबी से भी लिया, एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसके बारे में अब हम कर रहे हैं बात। एडीबी मेरे हिसाब से International में तो ये एडीबी लास्ट होगा, उसके बाद एक जी सेवन के बारे में थोड़ी बात करेंगे, फिर हम नेशनल पे आएंगे। तो आइए एडीबी के बारे में बात करते हैं। Time stamp please, thank you. Time stamp. So Asian Development Bank ADB was conceived in the early 1960s.
अभी कंसीव हुआ था, स्टार्टिंग नहीं बेटा, उसकी सोच हुई थी। As a financial institution that would be Asian in character and foster economic growth and cooperation in one of the poorest regions of the world. ADB envisions prosperous, inclusive, resilient, sustainable Asia and the Pacific while sustaining its efforts to eradicate extreme poverty in the region. ADB assists its member and partners by providing loans, technical assistance, growth, other equity investments to promote social and economic development. ADB is composed of 68 members. कितने जने हैं भाई? 68 members, 49 of which are from Asia and the Pacific. काम क्या करता है? Prosperous and sustainable Asia, ये हो गया, इरेडिकेट पार्टी हो गया, the assist member loan technical ये भी हो गया, डेवलपिंग अदर कंट्रीज ये ठीक है, एडीबी पार्टनरशिप मेंबर इंडिपेंडेंट ठीक, multilateral development finance institution ADB loan वापस से टेक्निकल असिस्टेंस ग्रांट्स ये देता है, maximizes the development impact by policy dialogue, advisory services, financial resources देके। Now financing and investment by ADB, private sector में इन्होंने क्या क्या फाइनेंसिंग विनेंसिंग कैसे करते हैं ये, तो ADB undertakes non sovereign operations to provide financing to eligible recipient in the developing member countries. Non sovereign मतलब कि सरकारों को नहीं, ये प्राइवेट को भी देते हैं। Non sovereign operation comprise of provision of any loan, guarantee, equity and other financing to privately held, state owned या sub sovereign entities in each case without a government guarantee या with a government guarantee, लेकिन under terms that do not allow ADB upon default by the guarantor to accelerate, suspend or cancel any loan or guarantee between the ADB and the related sovereign. तो with or without guarantee, लेकिन uh, with guarantee में थोड़े से नाटक इनके हैं। ADB catalyzes private investment through direct financing, credit enhancement, risk mitigation. ADB provides direct funding assistance through loan equity investment. ADB offers political risk guarantee and partial guarantee, uh, credit guarantee instrument to enhance the risk. ठीक है, ADB co-financing बकवास, B loan agreement ये है। Uh, co-financing and guarantee, ADB promotes uh, local domestic banks, financial institution provide funds on suitable terms for ADB assisted development project. ये रहा ADB also, ये मेरे को अलग से लिखना था, also mobilizes additional resources for project through B loan arrangement. Loans and other debt instrument, ADB offers hard currency loans, both senior uh, and subordinated, as well as mezzanine financing.
ADB also offers local currency loans in selective market on the case to case basis. Interest rate and other terms vary, तो ये लोकल करेंसी लोन भी देते हैं selective market. Rates prevailing market rate पे देते हैं, फ्लोटिंग रेट्स पे देते हैं at a spread above the secured overnight financing rate और यूरो इंटरबैंक ऑफर रेट जैसे होता है, जैसे लिबोर है London bank interbank offer rate, MIBOR है मुंबई इंटरबैंक ऑफर रेट, वैसे ही यूरो इंटरबैंक ऑफर रेट जो है उस पे depending on the currency. It also offers a fixed rate loans at a fixed rate swap equivalent of the floating rate loans. Fees market based fees भी लेते हैं। Uh, typically on floating rate loans, ADB charges a once only front end fee as well as ongoing commitment fee on the undisbursed balance. ADB also charges a fee to cover upfront costs associated with due diligence. Project sponsor or client will, uh, reimburse out of pocket expenses such as travel and external advisor service, legal counsel, technical, ये सबका भी पैसा जो लोन ले रहा है, जिसको चाहिए पैसा वो देगा। ADB will seek security appropriate for the loan and type of financing. Investment directly भाई ये एंटरप्राइज में इन्वेस्ट कर सकते हैं, सरकारों की जरूरत नहीं है, ठीक है। इक्विटी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, share, preferred stock, convertibles. Does not seek controlling interest in the investee company and will not assume management management बनने का इनका कोई ख्वाब नहीं है। It will however typically wish to reserve a right to appoint a nominee or an observer to the board of directors of each of the investee companies and to selected board uh, committees and will exercise voting right as a shareholder. It will maintain regular contact with the company management, ठीक है, require specific indicators for development, ये इनको चाहिए, output and outcomes, and monitors continued compliance in uh, its environmental and social safeguard. One of the objective of the investment has been achieved. ADB will divest its share at a fair market price. एक बार अगर जो ऑब्जेक्टिव था वो अचीव हो गया तो शेयर बेच भी देंगे मार्केट प्राइस पे। फिर facilitating this divestment may require an eventual listing of the share of the investee enterprises on one or more stock exchanges, conducting a trade or entering into suitable buyback agreement.
In general, ADB prefers to sell shares to the nationals of the host country to broaden local ownership and further develop the capital. कि उसी देश के लोगों को ये जनरली उस देश की एंटिटी का शेयर बेचेंगे। When disposing of its share, ADB will endeavor, endeavor to consult with its major investment partners and give due consideration to their views without being precluded from disposing of its investment at its sole discretion. ADB may also invest in private equity fund up to certain exposure limit. ADB will reserve the right to appoint a nominee to the advisory board to the fund. Nominee वगैरह अपॉइंट कर सकते हैं। It'll make it, uh, ये बकवास, uh, सेम फ्रीक्वेंसी मॉनिटर, ठीक है, बकवास। Guarantee, ADB extends guarantee for eligible product which will enable financing partners to transfer certain risk that they cannot easily absorb or manage on their own to ADB. Guarantee can be provided when ADB has a direct or indirect participation in the project or related economic uh, sec-, related sector through a loan equity instrument. Loan syndication मतलब कई जने मिलके भी लोन दे सकते हैं। Partners with commercial bank, uh, impact investors, institutional investors, development finance institution to be provided to provide a debt for project through B loan, syndicated loan. B loan याद है ना बेटा क्या होता था? Syndicated loans होते थे। Complementary financing scheme, parallel loan structure. Blended finance, combination of concessional finance from the donors or third parties with the normal account finance of development finance institutions, commercial finance from other investors used to develop private sector market, address sustainable development goals. ADB is a member of DFI working group on blended concessional finance for private sector project, which promotes best practices according to five principle. हाँ, ये five principle ध्यान देना। Blended concessional finance, crowding in and minimum concessionality, commercial sustainability, reinforcing markets and promoting high standards. ये फाइव प्रिंसिपल्स पे एडीबी लोन देती है। अच्छा, ये रह गया था OECD, ये भी तो एक, ये भी तो एक, आ, विदेशी और International ऑर्गेनाइजेशन है। इसके बाद नेशनल आएंगे, फिर जी सेवन तो बचेगा ही है। OECD, हाँ, तो आ गया है एक और टाइम स्टैम्प देने का समय। अगेन थैंक यू जो भी टाइम स्टैम्प दे रहा है उसके लिए।
तो OECD, international organisation build better policies for better lives. Goal क्या है भाई तेरा? Shape policies that foster prosperity, equality. एक ही चीज करने के लिए कितने सारी ऑर्गेनाइजेशंस बना दी हैं। मर्ज कर दो ना सर, मर्ज किया था, यूएन बनाया था, लेकिन फिर कुछ, अ, कंट्रीज का वहां पे, अ, आधिपत्य हो जाता है, इसीलिए अलग-अलग organisations really it works. Together with governments, policymakers and citizens, OECD works on establishing evidence-based international standards and finding solutions to a range of social, economic and environmental. From improving economic performance, creating jobs to fostering strong education. अरे यार बकवास, एग्जाम में नहीं आते ये चीजें। हाँ ये आता है, लेकिन Mathias Cormann was appointed Secretary General OECD के 1 जून 2021, 5 साल के लिए, यानी अभी ये हमारे चेयरमैन है OECD के। हिस्ट्री के बात करें, formed to administer American and Canadian aid under the Marshall Plan for the reconstruction of Europe after World War II. The convention transforming the OEEC into OECD, तो कहां से कहां बदलेंगे, OEEC से OECD, was signed at the Chateau de la Motte in Paris. सही बोला, हाँ। On 14 December 1960, entered into force on 30th September 61. Since the OECD vocation has been to deliver greater well-being worldwide by advising governments on policies and support resilient, inclusive, sustainable growth through evidence-based policy. ये ध्यान रखना, इसको थोड़ा सा evidence-based policy है इनकी, analysis and recommendation, standard and global, uh, policy network, including close collaboration with G7 and the G20, OECD has helped advance reforms and multilateral solutions to global challenges. बकवास। Span of public horizon, uh, हाँ ये है, ये ध्यान रखना है। Polluters pay principle, ये क्या है? OECD developed in 1970. Pollute जो करेगा वो पैसा भरेगा। To PISA in education, not to mention tax transparency and artificial intelligence. Throughout the history, OECD has striven to become more global, more inclusive and more relevant. International खत्म, international खत्म हो। अब आया नेशनल, बस International में एक बचता है, क्या बचता है? G7 के बारे में अपन बात करेंगे। अब आया क्या? नेशनल। तो नीति आयोग, द नीति आयोग प्रीकर्सर, क्या नीति आयोग का प्रीकर्सर का मतलब नीति आयोग से पहले भाई क्या बोला जाता था? उससे पहले बोला जाता था बे-, बेटा प्लानिंग कमीशन। इंडिया में आजादी के बाद से प्लानिंग कमीशन बनने लग गए थे। तो प्रीकर्सर नीति आयोग का कौन था? ये है हमारा planning commission of India was established in March, March 1950 by government of India resolution with the prime minister as chairperson. Chairperson कौन? प्राइम मिनिस्टर उसके चेयरपर्सन थे, किसके? प्लानिंग कमीशन के।
The initial mandate was to establish heavy industry, जो first, first 5 year plan, second 5 year plan ऐसे आया था। तो पहला वाला जो था वो एस्टेब्लिश था heavy industry through public investment as a means for achieving rapid industrialization. The functions assigned to Planning Commission were to assess, allocate and plan resources, formulate plans and programs for area development, determine impl-, implementation methodology, identify resource constraint and appraise and adjust implementation. Planning Commission कब से कब तक था? ये तो बीच वाले तो बकवास है, तुमको इंपॉर्टेंट चीज क्या याद रखनी है सर? प्लानिंग कमीशन 1950 में बना, बीच में 5 ईयर प्लान, 3 ईयर प्लान, 1 ईयर प्लान भी ऐसा हुआ, टू 2014 तक ये रहा। फॉर्मुलेटेड 12 5 ईयर प्लान, कितने 5 ईयर प्लान आए? 12 तो 5 ईयर प्लान आए, ठीक है। The Prime Minister announced the closure of Planning Commission from the Rampa, uh, from ramparts of Red Fort on 15th August 2014 को जो, uh, इंडिपेंडेंस डे की स्पीच थी उसमें प्लानिंग कमीशन को हटा दिया गया था, प्लानिंग कमीशन को हटा दिया गया था, ठीक है। चले आगे। The government of India in keeping with the reforms agenda constituted, और प्लानिंग कमीशन की जगह क्या बनाया, कॉन्स्टिट्यूट किया NITI Aayog to replace the Planning Commission. This was done in order to better serve the needs and aspirations of the people of India. An important evolutionary change from the past. Niti Aayog act as a quintessential platform. क्या है भैया ये quintessential platform है of the government of India to bring states to act together in the national interest and thereby foster cooperation, cooperative federalism. तो स्टेट्स के साथ फेडरल गवर्नमेंट काम करती है। तो नीति आयोग established in 2015 uh, is an is one of India's democracy's youngest institution. Exam में आने का सवाल बहुत बढ़िया हो जाता है। इंडिया इंडियाज डेमोक्रेसीज सबसे यंगेस्ट इंस्टीट्यूशन है। It has been interested, entrusted with the mandate of reimagining the development agenda by dismantling old style of central planning. The Niti Aayog was mandated to foster cooperative federalism के लिए, evolve national consensus on development goals, refine the reform agenda and act as a platform for resolution of cross-sectoral issues between center and state government, capacity building, and to act as knowledge and innovation hub. ये नीति आयोग का काम है। It represented a huge mandate for nascent organization. Niti Aayog is the premier policy think tank of the government of India, providing both directional and policy inputs.
While designing strategic long-term policies and program for the government of India, Niti Aayog also provides relevant technical advice to the center and state. तो भाई नीति आयोग क्या-क्या काम करता है? NITI Aayog entire gamut of activities can be divided into four main head. क्या हेड है भाई? पॉलिसी एंड प्रोग्राम फ्रेमवर्क का काम करता है, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का, मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन का, think tank and knowledge and innovation hub का। ये सारे काम कौन कर रहा है? नीति आयोग हमारे कर रहा है। एग्जाम के लिए ये बिल्कुल चार में से सवाल आ सकता है। नीति आयोग बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये ओसीईडी और से तो ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है बेटा। To evolve a shared vision, objective है to evolve a shared vision of national development priorities, sectors and strategies with the active involvement of the states के साथ मिलके काम करना है। टू फॉस्टर ये कोऑपरेटिव फेडरलिज्म बार बार आ गया। Support, structured support initiative and mechanism with the state on a continuous basis, recognizing that strong state makes strong nation. To develop mechanism to formulate credible plans at village level and aggregate these progressively at higher level of the government to ensure areas that are specifically referred to that the interest of national security are incorporated in economic strategy and policy, to pay special attention to sections of our society that may be at risk of not benefiting adequately from economic progress, to design strategic and long-term policy and program framework and initiatives and monitor their progress and their efficacy. The lessons learned through monitoring and feedback will be used for making innovative improvements, including necessary mid-course correction. To provide advice, ये इतना सारा याद करना ही नहीं है, एडवाइस एडवाइस देना है, एनकरेज पार्टनरशिप, ठीक है, knowledge, innovation, entrepreneurial support system, platform for resolution of intersectoral, interdepartmental issues, state of art resource, uh, center पे actively monitor, evaluate implementation of program. ज्यादा डिटेल में नहीं करना अपने को। टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन, ठीक है, बस खत्म। प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन, अब ये जो येलो डब्बे में है ये आपके लिए जरूर इंपॉर्टेंट है और ये बिल्कुल अच्छे से कर रहे हैं, ये ऊपर वाली चीजें नहीं भी करो चलेगा भैया। प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन का चेयरमैन मोदी जी हैं, prime minister of India is the chairperson, vice chair Shri Suman Bery, ठीक है, मेजरली वाइस चेयर जो है वो चलाते हैं नीति आयोग को, जो प्राइम मिनिस्टर है वो तो एक सेरेमोनियल पोस्ट लेके बैठते हैं। Minister state Rao Inderjit Singh, union minister of state, independent charge of the Ministry of Statistics and Program Implementation, Ministry of Planning and Union Minister for State of Ministry of Corporate Affair, ये सब भी इसके आ, रहते हैं। Full time members Shri V K Saraswat, professor Ramesh Chand, doctor V K Paul, doctor Arvind Virmani, ये सारे नाम भी इसके फुल टाइम मेंबर्स में। सीईओ श्री बीवीआर सुब्रमण्यम इनके सीईओ हैं नीति आयोग के। गवर्निंग काउंसिल नीति आयोग की 19 फरवरी 2021 से चेयरमैन तो पीएम हो ही गए, ex officio members NITI Aayog, vice president NITI Aayog, full time member NITI Aayog, chairman ये अलग अलग हो गया, special advisory administrators of UT. अभी तक 7 मीटिंगें हो चुकी है गवर्निंग काउंसिल की, ठीक है, uh, with chief minister and lieutenant governors of state and union territories with the other members of the governing council. In the seventh meeting, सातवीं मीटिंग में क्या हुआ, 7 अगस्त 2022 को क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन पर बात हुई, self sufficiency in pulses, oil seeds, other agriculture commodities, new national education policy 2020 का जिसको हम बोल रहे थे, स्कूल और इंप्लीमेंटेशन इन हायर स्कूल्स के लिए भी और हायर एजुकेशन के लिए भी, एनईपी, अर्बन गवर्नेंस। रेलेवेंस देखें नीति आयोग का तो कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म, ये शब्द आप बार-बार देख रहे हो। Various reports of NITI Aayog like Healthy States Progresses India etcetera which give performance based ranking of states across various verticals to foster spirit of competitive federalism, कि आपस में स्टेट्स में कंपटीशन है। It helps to identify best practices in different states in various sectors and then try to replicate them in other state. Cooperative, ये कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म था, अब कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के देखेंगे तो due to composition of NITI Aayog, it gives better representation of the state in the body, which facilitate direct interactions with the line ministries, also help to address issues in a relative shorter time. Greater accountability, तो establish a development monitoring and evaluation office है इनका, तो अकाउंटेबिलिटी जल्दी हो जाएगी, ठीक है। Earlier in India had 12 five-year plans, but they were mostly evaluated long after the plan period had ended, hence there was no accountability. तो ये 5 year plan का एक डीमेरिट आप जरूर यहाँ पे कर सकते हो कि उनका इवैल्यूएशन बहुत बाद में होता था, तो कोई काम नहीं आते थे वो। फिर think tank of innovative ideas, funnel, uh, NITI Aayog is visualized as a funnel through which new and innovative ideas come from all possible sources, industry, academia, so civil society or other foreign specialists, and flow into the government system for implementation. Next, convergence for resolution. Being a common point for similar issues faced by different sectors, states, it acts as convergence points for platform for different issues. ठीक है, नीति आयोग इन न्यूज में अब क्या बोल रहा है news? NITI Aayog push government to privatize PDS.
Public distribution system, ration को प्राइवेटाइज, राशन शॉप सुनी है तुम लोगों ने, privatise, slash free food coverage, subsidies. In the latest union budget presented on February 2, there were deep slash in food grain subsidy for poor with a massive 63% cut, NITI Aayog ने सजेस्ट किया। To achieve this cost saving measure, the government on December 2, 22 put an end to the free food scheme. End हो गई हमारी free food scheme that was rolled out during the COVID-19, rejected other schemes under National Food Security Act, rebranded them under Prime Minister's name. 2 months ago, the government opposed a Supreme Court direction to, uh, expand the beneficiary under the food security law. Petitioner said that the number of people receiving the law benefits has been frozen at a little over 80 crores based on now outdated 2011 का सेंसस के हिसाब से, जो, अ, गरीबी, अ, की रेखा वाले लोग थे, ठीक है, तो ये बोलते ही सेंसस आउटडेट हो गया, नया सेंसस हो नहीं पाया क्योंकि कोविड का लॉकडाउन हो गया और सेंसस 10 साल में होता है तो 2031 में ही अब, अ, नया सेंसस होगा। But conservative estimate suggest that at least 10 crore Indians are currently excluded from the program due to population growth. Some of the documents reveal that Niti Aayog has been the strongest opponent for of expanding food security program. It has repeatedly sought to pare down and radically overhaul the food public, uh, food distribution system, which gives subsidized rations. Details यहाँ पे पढ़ी लोगे। फिर नीति आयोग ने और क्या किया, Separate Central Board for Vocational Education, इसको स्थापना प्रपोज किया। Separate Central Board for Vocational Education on the lines of Education Board such as Central Board of Secondary, CBSE के तौर पर वोकेशनल एजुकेशन के लिए भी अलग से बोर्ड बने, सीबीएसई, आईसीएसई ये बोर्ड्स हैं वैसे। It also suggested conducting national centralized examination for administ-, admission to industrial, uh, training institute ITI to streamline system and ensure transparency. NITI Aayog यहां पे होता है बेटा खत्म। और नीति आयोग के बाद फिर या क्या आरबीआई, आरबीआई आया। आज आरबीआई के बारे में हमें ऑलरेडी बहुत सारी चीजें पता है, बाकी चीजें आइए आरबीआई के बारे में हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। सो आरबीआई 1 अप्रैल 1935 को स्टैब्लिश हुआ। आरबीआई का कानून क्या, RBI act 1934। Central office RBI की, ठीक है, पहले कैलकाटा थी लेकिन बाद में परमानेंटली मूव कर दी गई मुंबई 1937 को, शहीद भगत सिंह मार्ग मुंबई में। Central office is where governor sits. ये सारी चीजें बेटा already covered, already covered in chapter जो हमारा financial, uh, affair chapter, already covered in financial affair chapter.
ठीक है, already covered in financial affair chapter. Originally private owned था, नेशनलाइजेशन 1940 रिजर्व बैंक को, फिर से, से, सेंट्रल गवर्नमेंट ने सारे शेयर इसके खरीद लिए। ये सारी चीजें एज इट इज आपने फाइनेंशियल अफेयर वाले में देख लिया है। बेसिक फंक्शन ये भी आप लोगों ने देख लिया, यहाँ पे ये भी कुछ नहीं है, ये भी, ये मतलब ये सारी चीजें बेटा आप लोग देख चुके हो। गवर्नर शक्तिकांत दास है, deputy governor M K Jain, M D Patra, M R Rao and T Ravi Shankar, ये चार, तो तीन तो एम से स्टार्ट हो रहे हैं, M K Jain, M D Patra, M D Rao, M R Rao, ठीक है, और टी रविशंकर, ये नाम इसलिए याद हो जाएंगे। अभी 5 जून 2023 को जब आपकी मॉड्यूल्स में ये छपे हुए हैं रेट्स, आ, ये रेट है, रेपो रेट है साढ़े छह percent, reverse repo three point three five, MSLR six point seven five, bank rate six point seven five, CRR साढ़े चार एंड एसएलआर भी, एसएलआर अट्ठारह। इनफैक्ट प्रेजेंटली भी यही रेट है। आज जिस दिन मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं उस दिन भी आ, डेट ही डाल देते हैं क्योंकि एमपीसी ने चेंज नहीं किया, तो आज जिस दिन मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस दिन भी ये ही रेट्स आर वैलिड हैं। Financial information registry will help expedite credit flow. RBI governor ने 11 फरवरी 2000 को बोला फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन रजिस्ट्री, एक ये रजिस्ट्री बनाई जाए। तो national financial information registry announce in 23-24 budget में, तो ये बजट में अनाउंस की गई थी इस रजिस्ट्री का। Aim at expediting loan sanctions and credit flows, flows by offering lenders a 360 degree perspective on potential buyer. तो भैया जो भी लोन किसी को भी देना है, बैंक को या एनबीएफसी को, तो ये बायर का 360 डिग्री एनालिसिस कर सकते हैं। A lot of information is required by bank before a loan is sanctioned. The idea is to create a one registry, एक ही रजिस्ट्री बनाओ, where ex, uh, to the extent possible, considering issues of privacy and other things, the idea is to provide 360 degree kind of information system which will be readily available to the lending institution to ensure that it quickens the process of credit flows. Speaking after a meeting of the central bo- bank board, uh, with the Union Finance Minister Nirmala Sitharaman, Mr. Das said the registry will be backed by law. The draft bill for which is likely to be finalized soon. Parliament के स्पेशल सेशन में ये आ सकता है बेटा। चलिए लेसन 2 ये मैंने आपको बोली थी, रीडिंग इसके बारे में आप कर चुके हो ऑलरेडी। नेक्स्ट हमारा ऑर्गेनाइजेशन कौन सा आया? नेक्स्ट आया सेबी। सेबी के बारे में भी आप लोग ऑलरेडी काफी जगह पढ़ चुके हो, आओ इसको जल्दी जल्दी रिवाइज करते हैं। टाइम्स टाइम चाहिए please, sorry, times time, times time, RBI का भी टाइम्स टाइम, इसका भी।
तो सेबी को स्टैब्लिश किया गया कब? 12 अप्रैल 1992 को स्टैब्लिशमेंट हुआ 12 अप्रैल 1992 accordance with the SEBI Act 1992 का, the Securities and Exchange Board of India Act 1992. Preamble of SEBI describe basic function of SEBI as protect the interest of investors in securities and promote the development of and regulate the security market for matters connected therewith or incidental thereto. Miss Madhabi Puri Buch is the current, uh, present, uh, chairperson of SEBI. Shri S.K. Mohanty, Shri Anant, uh, Barua, Shri Ashwani Bhatia and Shri, uh, Anant Narayan ji are whole time directors of SEBI. News में क्या है? अब सबसे ज्यादा न्यूज में यही रहता है सेबी। तो एक तो लॉन्च करेगा information database on municipal bond, information database on municipal bond launch कर चुका है, repository of information pertaining to municipal bond on its website to assist municipal debt issuers को हेल्प करने के लिए, other stakeholder and municipal debt market. Information database will also be accessible by using QR code से आप access कर सकते हो। User will gain access to a wide range of information in the form of statistics, regulation, circular, guidance note, ये सब नहीं चाहिए। Repository also contains various checklist भी इसके अंदर है for pre-listing requirement, sample letters, certification from various intermediaries to be obtained. बस इतना सा तुम लोग को ध्यान देना है इसमें कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस के लिए म्युनिसिपल डेट जो वो लोग उठाते हैं उसके भी सेबी लिस्ट करवाएगा। फिर extend trading hours in case of outage of stock exchanges, तो गाइडलाइन इशू की एक्सटेंडिंग ऑफ ट्रेडिंग आवर्स जो अभी साढ़े तीन बजे बंद हो जाती है, in case of outage of a stock exchange along with standard operating procedure for stock exchange for handling such an outage. 9 जनवरी 2023 को कैपिटल मार्केट ने बोला कि आउटेज का क्या मतलब है कि कैपिटल काम नहीं हो रहा है, stoppage of continuous trading इधर suo motu by the exchange और रीजन बियॉन्ड देयर कंट्रोल, अगर किसी वजह से हो गया तो साढ़े तीन से आगे भी ट्रेडिंग ले जा सकते हैं। If the trading on the affected stock exchange does not resume to normalcy even and even 1 hour before the scheduled market closure, trading hours for all stock exchange would automatically get extended for an additional, additional extend कितना होगा, additional 1.5 hours for that day. Moreover, if the outage is during the last trading hour and latest before 15 minutes of the normal, uh, बंद होने का टाइम साढ़े तीन बजे, trading hours for all, uh, will be extended. This implies if there is a failure to start pre-opening by 2:15 p.m., then the extending hours will be till 5 p.m. for that day. अगर सवा दो तक नहीं होता तो पांच बजे तक चलेगा। फिर रीट्स आए थे बेटा, इंपॉर्टेंट है, issue and listing of commercial paper by listed REIT, real estate investment trust या INVITs, ठीक है। सेबी ने टू सेपरेट सर्कुलर दिए हैं रीट्स और INVITs के लिए। May issue listed commercial papers subject to REIT INVIT investment invest, uh, investment trust था, shall abide by the guidance prescribed by RBI को प्रिस्क्राइब करना पड़ेगा for issuance of commercial papers and shall abide by conditions of listing norms prescribed by SEBI. Further, that issuance of listed commercial papers, यार तुम्हें पता है ना कमर्शियल पेपर हर कॉर्पोरेट एंटिटी नहीं इशू कर सकती, तो listed CP shall be within the overall debt limit permitted by SEBI and Infrastructure Investment Trust. फिर SEBI joins RBI account aggregator ecosystem. तो capital market regulator SEBI joined the account aggregator framework, the move that will give a boost to RBI in uh, regulated financial data. ये तो बकवास है। Move will allow customers to share information about their mutual fund stock holding with financial service provider under this framework. Fina- uh, financial information providers in the security market like depositories and asset management companies through their re- registrar and transfer agents or RTA will provide financial information pertaining to security market to the customer and consented financial information users through any of the बकवास account aggregator is RBI regulated. ठीक है, इनसे आप फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन कंसेंट मांगेंगे, आप इनको शेयर कर सकते हो। Guidelines for overseas investment by alternative investment fund, ये इंपॉर्टेंट है, AIFs, alternative investment funds, venture capitalist fund, 17 अगस्त 2022। तो SEBI venture capital funds regulation 1996 ने क्या बोला? AIF and VC may invest in securities of company incorporated outside India subject to conditions or guidelines that may be stipulated or issued by RBI and SEBI from time to time. SEBI vide this circular has issued guidelines for overseas, overseas investment के लिए guidelines. GST on fees payable to SEBI, भैया 28 जून एंड 29 जून को बोल दिया कि in the withdraw of the exemption granted to services by SEBI, अब इस पे भी जीएसटी 18% की लगेगी। ठीक है, जो भी चार्जेस सेबी को पे होंगे, फीस चार्जेस, उस पे सर्विस है 18% की जीएसटी लगेगी। सेबी ने इंपैनल किया है 8 एंटिटीज को डिजिटल फॉरेंसिक सर्विसेज एग्जाम के लिए, फिर इंपॉर्टेंट डिजिटल फॉरेंसिक सर्विसेज के लिए कौन कौन, बिग फोर्स तो है ही भाई, डिलॉइट तोशे तोमात्सु एलएलपी ये तो है ही है, दूसरा ईवाई अर्नेस्ट एंड यंग को किया है डिजिटल फॉरेंसिक सर्विसेज में। These agencies will require to provide assistance to SEBI search team for on-site data acquisition during search and seizure के टाइम पे ये हेल्प करेंगे सेबी को। They have been impaneled for providing data forensic services to the regulator following a completion of empanelment process. Empanelment will be valid for एक साल के लिए इनको रखा गया।
SEBI cautions investor against funds raised by unauthorized portfolio management service providers कि भैया इनको आप पैसा ऐसे देके मत छोड़ो, ये बोलते हैं हम आपके पैसा डबल कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो ये क्या बोल रहे हैं, capital market regulator SEBI caution investor, सावधानी, सावधान रहिए, सतर्क रहिए against unauthorized money mobilization by entities claiming to provide portfolio management service. Further, the regulator noted that these entities have been luring the public with false promises of double the money. ठीक है, through pamphlet and social media platform, it was observed that in such schemes, the entities have been mobilizing money in relatively smaller amounts and promising a short return, SEBI said in a statement. The advisory comes after the SEBI noted some entities are collecting money from the public to provide portfolio management services. फिर इन्वेस्टर चार्टर सेबी ने इशू किया है, इन्वेस्टर्स को क्या चीजें ध्यान रखनी चाहिए। With an objective to provide, uh, protection to investor, finance minister Nirmala Sitharaman in the Union Budget 2021 has proposed to introduce an investor charter as the right of all financial, uh, investors across the financial products. Since then, SEBI worked on framing a charter for investor. बकवास, about charter क्या है ये देखो, मेन ये याद रखना है, डूज एंड डोंट्स है कि क्या करना है और क्या नहीं करना एज अ इन्वेस्टर। राइट क्या है इन्वेस्टर का, फेयर ट्रीटमेंट, इक्विटेबल ट्रीटमेंट मिले। फिर redressal of investor grievances, SEBI ने एक पोर्टल बना दिया, इस पे डालोगे। SEBI recognise market infrastructure institution में क्वालिटी सर्विसेज मिले। राइट आते तो ड्यूटी भी आएगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या इन्वेस्टर की, इन्हीं के साथ डील करना है, ठीक है। अपडेट केवाईसी वगैरह अपडेट करनी रखनी है। ग्रीवियंसेस को टाइम बाउंड मैनर में आपको सेबी के सामने लाना है, ओन बेनिफिट के लिए, किसी और के लिए बेनिफिट के लिए नहीं, खुद के बेनिफिट के लिए अपना अकाउंट, आ, चलाएं, कोई और को मत दे चलाने के लिए। Dos, read, read and understand ये डॉक्यूमेंट्स केयरफुली बिफोर इन्वेस्टिंग, ये सुना है ना। इन्वेस्टर ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म के बारे में पता हो, रिस्क के बारे में पता हो इन्वेस्टमेंट से पहले, कोई भी गड़बड़ी मिले तो जल्दी से जल्दी लाए एसेट मैनेजमेंट कंपनी और के आ, नजर में। और फीस वगैरह जो मार्जिन वगैरह है वो कोई आपको बुद्धू नहीं बना ले, आपको पता होनी चाहिए कितना है। डोंट्स के बारे में, कैश नहीं देना है कभी भी, और बैंक से जाएगा, ठीक है। और कभी भी क्रिटिकल इंफॉर्मेशन बैंक अकाउंट और ओटीपी ओटीपी शेयर नहीं करना।
चलिए फिर नया एक आ रहा है बेटा, नया अपना क्या आया, नया institution, national institution CCI, competition commission of India. Please एक टाइम स्टैम्प दे दो यहां पे भी, थैंक यू। तो competition commission of India CCI जिसे बोला जाता है, आइए इसके बाद समझते हैं। तो एक कानून बना द कंपटीशन एक्ट 2002, जिसको अमेंड किया गया कंपटीशन अमेंडमेंट एक्ट 2007 से, follows the philosophy of modern competition laws. The act क्या करता है भैया, प्रोहिबिट करता है anti competitive agreement, abuse of dominant position, monopoly वगैरह को ये डिस्करेज करता है। Regulates combination that is acquisition, acquiring of control, इनसे परमिशन लेनी पड़ती है कंपनी को अगर दूसरी कंपनी को खरीदना है, ठीक है, कहीं मोनोपोली वगैरह क्रिएट तो नहीं हो जाए, which causes or likely to cause an appreciable adverse effect on competition within India. The Competition Commission of India establish कब किया गया था भाई? 14 अक्टूबर 2003 को establish by central government to achieve the objective of Competition Act. CCI consist of chairperson, chair, एक तो चेयरपर्सन है और छह सदस्य हैं, members appointed by the central government, छह मेंबर्स और एक चेयरपर्सन। ड्यूटी क्या है भैया? ड्यूटी है एलिमिनेट करना है practice of having adverse effect on competition, promote and sustain competition, protect the interest of consumers, ensure freedom of trade in market in India. कौन है भाई अभी की पर्सन? रवनीत कौर चेयरपर्सन है इस कमीशन की। संगीता वर्मा, श्री भागवत सिंह बिश्नोई मेंबर्स अभी इस कमीशन के हैं। न्यूज में क्या है सीसीआई? तो भैया सीसीआई ने इन्वोक किया है doctrine of necessity principle to examine mergers and acquisition deals. तो भैया ये मर्जर और एक्विजिशन अगर हो रहा है तो डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी मतलब ये होना जरूरी है, इसकी कितनी जरूरत है ये देखेंगे। तो कंपटीशन क्या बोल रहा है कि in absence of requisite quorum will soon invoke doctrine of necessity principle to examine merger and acquisition deal according to sources. Only CCI has only two members and the post of chairman is vacant since Mr. Ashok Kumar Gupta retired on 25 October 2002 for examining mergers and acquisition, also known as combinations in the CCI parlance. The fair trade regulator needs a quorum of three, quorum of three members. Since there is a lack of quorum, many deals are waiting approval पे अभी wait हो रहा है। रीजनल ऑफिस जो है west of CCI in Mumbai inaugurated, Nirmala Sitharaman ji finance minister ने इनॉग्रेट किया 6 अक्टूबर 2022 को, और इसमें कुछ ध्यान देने की जरूरत नहीं है।
Approval of combination of Tanveer infrastructure SAOC, ये इसने एक्वायर किया। सेम कॉर्प एनर्जी इंडिया, ये टारगेट, इसको एक्वायर किया। तो भैया अप्रूवल इसका किसने दिया? सीसीआई ने किया, ठीक है कर ले, ठीक है। सेम इंडस्ट्री की एक और कंपनी को एक्वायर किया है। तो पार्टीज ये हैं। Acquirer is the newly incorporated entity setup in the Sultanate of Oman, कि विदेश और है, सल्तनत ऑफ ओमान में ये नई एंटिटी एक्वायरर जो है ये इनकॉर्पोरेट हुई। Acquirer is ultimately controlled by various holding entities and individuals. The target is a public limited company incorporated in India, जिसको इनको एक्वायर, जिसको एक्वायर किया। It is an independent power producer which directly owns and operates two coal fired power plants having a total installed power generation capacity of megawatt in TP Gudur Mandal, Nellore district of Andhra Pradesh, India. The target has one wholly owned subsidiary named TPCL Singapore PT Limited and does not engage in any business as on date. अभी तक व्यापार नहीं कर रहे। The combination include by 99.99% shareholding in SEIL by Tanveer and acquisition uh, of beneficial interest of 90 shares in SEIL by the Tanveer, which will represent the remaining 0.000001% shareholding of SEIL. The proposed combination is notified to the Honorable Competition Commission of India under Section 5A of the Competition Act 2002. Honorable Competition Commission of India held that there is no direct or indirect horizontal, vertical or complementary overlap between the activities of the acquirer group and the target group and in plausible relevant market. तो इसीलिए इसको परमिशन दे दी कि जाओ खरीद लो। नेक्स्ट क्या आया? एक और बोर्ड, एक और टाइम स्टैम्प चाहिए, यह है आईबीबीआई। बेटा इसके एग्जाम्स एज सीएस स्टूडेंट मैं बोलूंगा तुम लोग को सीएस वगैरह कर लो, आईबीबीआई में बहुत रिफॉर्म्स आ रहे हैं, इसके एग्जाम जरूर जरूर अपन लोग देंगे, ये ध्यान रखना। CA insolvency and bankruptcy professional भी बनना है। So IBBI insolvency and bankruptcy board of India, तो आईबीबीआई क्या कह रहा है भाई? स्टैब्लिश हुआ फर्स्ट अक्टूबर 2016 और किस कोड के अंदर? Insolvency and bankruptcy code of 2016। Code है, एक्ट नहीं, एक्ट नहीं बोल देना। Key pillar of ecosystem responsible for implementation of code that ये इंप्लीमेंट करेगा कोड को, ये कोड को कौन फॉलो करेगा? ये बोर्ड करेगा। That consolidates and amends the law relating to re- reorganization and insolvency resolution of corporate persons, partnership firms and individuals in a time-bound manner for maximization of the value of assets of such persons to promote entrepreneurship, availability of credit. तो भैया क्या क्या करेगा? Maximization of value of assets for such persons, Promote entrepreneurship, availability of credit, balance of interest in to of all stakeholders. It is a unique regulator which regulates a profession as well as a process. तो ये याद रखने के लिए regulates a profession, bankruptcy professional as well as process की वो काम कैसे करेंगे, दोनों काम यही करेगा IBBI. It has regulatory oversight. क्या है इनके पास? Regulatory oversight over the IB uh, insolvency professional, insolvency professional agencies, insolvency professional entities and information utilities. इन सब पे इनका ये रेगुलेट करेंगे। It writes and enforces rules for processes, namely corporate insolvency resolution, corporate liquidation, individual insolvency resolution and individual bankruptcy. तो भैया कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी करेंगे, कॉर्पोरेट लिक्विडेट करेंगे, इंडिविजुअल इंसॉल्वेंसी एंड इंडिविजुअल की bankruptcy. It has recently been tasked to promote the development of and regulate the working and practices of insolvency professional, insolvency professional agencies. ठीक है। श्री रवि मित्तल, जी हाँ अभी भी यही है, currently serves as chairperson of IBBI. Shri Sudhakar Shukla and Shri Jayanti Prasad are the WT, whole time members of the board. News में क्यों है कि भाई preparing to amend insolvency law to reduce time period for resolution process. The uh, government is preparing to amend the insolvency law as it looks to reduce the time taken for competition, a completion of resolution process of stressed asset and prevent significant erosion of value of the asset. The amendment of Insolvency Bankruptcy Code, which came into force in 2016 for timely resolution of stressed asset, are expected to be introduced in the budget session of the parliament next year. ये ध्यान नहीं देने की जरूरत नहीं है, रिड्यूस टाइम पीरियड ध्यान दो। अरे क्या बात कर रहे हो, अब हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? अपने प्यारे ICSI, the Institute of Company Secretaries of India. आइए इन पे बात करते हैं। प्रोफेशनल बॉडी है ये, develop and regulate profession of company secretaries in India. Premier national professional body जो एक सेपरेट एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के अंदर बनी थी, एक्ट का नाम the company secretaries act of 1980 19। Function क्या करेगी? Under the jurisdiction of ministry of corporate affair, government of India के अंडर ये काम करेगी। क्या करती क्या है सर ये? Sir top quality education to the students of company secretaries course and best quality set standard CS members के लिए देती है। अभी तक का डेटा देखें तो मोर देन सत्तर हजार मेंबर्स हैं, अराउंड ढाई लाख स्टूडेंट्स आईसीएसआई में इनरोल्ड हैं। जी हां, आप भी उन्हीं में से एक हो।
हेडक्वार्टर कहां है? दिल्ली है हेडक्वार्टर दिल्ली। रीजनल ऑफिसेज भी हैं चार, एक तो दिल्ली में ही है, एक चेन्नई, एक कोलकाता, एक मुंबई, एंड उसको छोड़ के 72 चैप्टर्स अक्रॉस इंडिया भी है, आज छोटे छोटे शहरों में, ठीक है, या स्टेट कैपिटल्स में तो है ही है। ICSI has been contributing to the initiatives of the government of India that has potential to excel the socio-economic growth of India. Presently, हमारे चेयरपर्सन कौन? CS Manish Gupta ji is the president and CS B Narasimhan is the vice president of ICSI. Motto बिल्कुल याद होना चाहिए तुम लोग को, truth abide by the law, speak the truth which is abide by the law. सच बोलो जो कानून जिसका साथ दे। Vision to be a global leader in promoting good corporate governance, mission to develop high caliber professional facilitating good corporate governance. News में क्यों है? आइए देखते हैं न्यूज में क्यों है। सर, कॉर्पोरेट टैक्स कॉन्फ्रेंस, तो आईसीएसआई ने ऑर्गेनाइज किया first corporate tax conference Dubai में 3 जून 2023 को। हाँ, तुम लोग भी मेंबर बनो आईसीएसआई और इलेक्शन लड़ो, तुमको भी दुबई जाने का मौका मिलेगा। On the theme of UAE corporate tax, a new paradigm towards the transparency of corporate governance. Mister K Kalimuthu, Council Economic Trade and Commerce, Consulate of General of India, Dubai, graced the occasion as the chief guest. Dr. Ram Buxani, Chairman, ITL Cosmos Group, Dr. Uh, uh, Dubai, and Mr. Suresh Kumar, Chairman of IBPC Dubai, were the guest of honor. Chalo. Seasoned speaker from both India and UAE deliberated on the three themed based panel discussion that explored processes aligning the corporate culture with the pro-, uh, provisions of new tax laws, kickstarting transformative approach. एक तो ये इस पे बात की, aligning the corporate culture with the new tax laws and role of governance professional, इन पे बात की। Second International Conference of ICSI Overseas Center in London, UK. The Institute of Company Secretaries of India organized second International Conference of ICSI Overseas Center in UK, London, UK on 11th May 23 on the theme of strengthening, क्या थीम क्या थी? Strengthening global governance for an equitable, inclusive, sustainable future. The Right on, uh, Honorable Baroness Dr. Sandeep Verma, member of the House of Lords, UK, graced the occasion with the chief guest, Mr. Sujit Ghosh, Deputy High Commissioner of India, UK, was the guest of honor. The two-day event unfolds stimulating discussions relating to the theme of the conference through, uh, the following panel discussions and special session. थक गए। Special session, the interaction of competition law, corporate governance and sustainability and inclusiveness, building effective. Third class, third class news है, कुछ भी नहीं करना है। Crash course on ESG. हाँ, so ESG, environmental, social and governance, ESG पे crash course. It refers to organization, ये हमने International वाले में पढ़ा था। Organization governance structure, management practices and reformance around the social and environmental impact. Ordinarily used in finance by socially conscious investors, ESG has come to be used more widely to the business world to determine a firm commitment to the make positive social environmental. छोड़ो, ICSI क्या कर रहा है? Member of ICSI with requisite knowledge and skills to deal with the matters related to ESG compliance, तो ICSI वाले करेंगे। फिर ICSI ने लॉर्ड किया यूनियन बजट की सराहना की, ठीक है। So ICSI appreciates the first budget of Amrit Kaal Union Budget 23 presented by Honorable Finance Minister Srimati Nirmala Sitharaman on February 1, 23. The seven vital dimensions or Saptarishi highlighted in the budget. Uh, inclusive development, क्या सप्तऋषि है बेटा, ये ध्यान रखना। Inclusive development, reaching the last mile, infrastructure and investment, unleashing potential, green growth, youth power, financial sector are all aimed at creating technology driven robust economy. AI based solution, growth, research, innovation, twin goal, reducing compliance and enhancing investor protection, targeting fiscal deficit to be below 4.5% by 25-26. बस ये मेन चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है इसके बारे में। एक बोला था मैंने International वापस से आएगा, कौन सा? G7 समिट। तो यार अब तो G21 बोलेंगे एक तरीके से G20। तो G पहले G7 आया, originally came into being 1975। Head थे वर्ल्ड के 6 लीडिंग इंडस्ट्रियल नेशन, कौन कौन से? US, UK, France, Germany, Japan, Italy. Decide to hold meeting in wake of oil, oil shock of 1973 and financial crisis में। बाद में कनाडा, कनाडा, कनाडा ज्वाइन हुआ 1976 में, तो इसको G7 बोला। बाद में रशिया आ गया तो G8 बोला गया, बट सस्पेंडेड इन 2014 क्योंकि क्रीमिया पे फ्रॉम यूक्रेन क्रीमिया ले लिया, ठीक है, मजे में, तो G8 से इसको निकाल दिया, वापस से G7 हो गया, फिर अब G20 and 21 हो चुके हैं। Current members US, UK, Canada, France, Germany, Italy, Japan, ये सात मेंबर्स हैं। Group regards itself as community of values with freedom and human rights, democracy and the rule of law and prosperity and sustainable development as its key principles. G7 Summit 2023 की, ठीक है, प्रेसिडेंसी किसने की? जापान ने, ठीक है।
उन्नीस सौ इक्कीस में हिरोशिमा, हम्म, जहां पे यूएस ने बम गिराए थे हिरोशिमा और नागासाकी में। वेरी गुड जापान, वहां पे बुलाया। Major outcome, uh, presents an opportunity for world's largest advanced democracies to coordinate on geopolitical, economic and security issues. G7 concluded its summit with the release of G7 Hiroshima leaders communique on May 21-23. Japan, the year's president, hosted the summit in Hiroshima, where the leaders of US, UK, Canada, France, Germany, Italy, and Japan, along with representative of U, U, EU, European Union, and other invited guests met to discuss the range of political global challenges. Outcome क्या है सर? आउटकम्स की अगर हम बात करें तो हिरोशिमा विजन जो है न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट पे बात कर रहा है कि सारे देश न्यूक्लियर वेपन्स खत्म कर दो। Commitment to achieve in a world without a nuclear weapon with a undiminished security for all through taking a realistic, pragmatic and responsible approach. Uh, discuss ways to strengthen international cooperation, prevent spread of nuclear weapon, support of Ukraine, G7 ने, ठीक है। फिर न्यू सैंक्शन अगेंस्ट रशिया लगा दिया, ban on import of Russian gold, de-risking non, uh, de, uh, not decoupling from China, countering China's economic coercion, new initiative to provide 5 billion in food assistance to countries जो क्राइसिस में है। ये मेजर इनके काम रहे, बस ये मेजर मेजर चीजें देख लो। जी सेवन दो, अ, समिट जो 2022 की हुई थी, 48 जी सेवन समिट अट्ठा-, छब्बीस से 28 जून 2022। फिर ठीक है, ये तो पुराना है। G seven committed to decarbonise road sector by 2030, मतलब इलेक्ट्रिक या नॉन पोल्यूशन वाले फ्यूल पे ये फोकस करेंगे। Launch the partnership for global infrastructure investment joint initiative to fund infrastructure projects in developing country. 600 billion dollar इसमें लगाया गया है। Uh, building on exist, their existing partnership with South Africa, G7 will work towards just energy transition with Indonesia, India, Senegal and Vietnam.
चलो समिट वमिट इन सब के बारे में बातें हो गई। अब Uttar Pradesh global investor summit के बारे में बात करते हैं। भाई उत्तर प्रदेश अगर कोई गए हो इस समय, ठीक है, क्या शानदार सजाया, एक एक ब्रिज के नीचे क्या उन्होंने आ, वो बनाए हैं, शॉप्स वगैरह बनाई है, अमेजिंग, क्या हाईवेज वगैरह, सफाई बहुत अच्छी। तो ये किस वजह से, एक वैसे तो है ही आ, सरकार का उद्देश्य, लेकिन Uttar Pradesh global investor summit के टाइम पे ये सारी चीजें की गई थी। हेल्ड का हुआ 10 से 12 फरवरी 2023 को लखनऊ में। तो flagship investment summit of the government of Uttar Pradesh, उसके बाद मेंटेन भी किया। समिट तो बहुत पहले हो गई, उसको मेंटेन किया, ये भी बहुत अच्छी बात है। Three day long investor summit, policy maker, corporate leader, business delegation, academia, सबको बुलाया इसमें। It was an initiative aligned with the vision of Honourable Prime Minister of India, making our country US five trillion dollar की इकोनॉमी बनाने का जो सपना है उसके तरफ ये इन्वेस्टमेंट समिट रखी गई। Uh, has set a aspiration target of making state a US one trillion economy in Uttar Pradesh को एक ट्रिलियन की इकोनॉमी तो सिर्फ अकेला उत्तर प्रदेश बनेगा पांच सालों में। की हाईलाइट्स, टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ 33.5 लाख करोड़ इन्वेस्टमेंट प्रपोजल वर रिसीव्ड, ठीक है, 33.5 लाख करोड़ का। Launch new online system called Nivesh Sarathi, inauguration किया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। Uttar Pradesh sports in the summit, the Uttar Pradesh cricket association ने साइन किया MOU. State government to build stadium with the capacity of 30,000 in Barabanki में एक स्टेडियम में बनाएंगे 30,000 की कैपेसिटी का। यूके की कंपनीज ने 6 एमओयू साइन किए। उत्तर प्रदेश बिग सेंटर बनेगा मेडिकल फार्मास्यूटिकल सेक्टर के लिए। प्रपोजल 63,475 करोड़ के प्रपोजल मिले। 156 एग्रीमेंट मेडिसिन एंड इक्विपमेंट के हुए। इन्वेस्टर्स फ्रॉम सिंगापुर ने एमओयू 29,000 करोड़ के for spiritual and eco tourism in Uttar Pradesh के लिए 29,000 स्पिरिचुअल इकोनॉमी इको टूरिज्म के लिए 29,000 करोड़ के एमओयू किए। समिट ने 20 participation of more than 10,000 delegates from more than domestic and 20 country से ये आए थे ये लोग। वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक ये भी शानदार हुआ था। वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक 3 से 9 अक्टूबर 2022 को IOSCO sixth annual world investor week focusing on reshaping, focus कहां पे था? Reshaping market place, sustainable finance, crypto assets पे था।
चलो यहाँ पे और कुछ भी नहीं। इस about IOSCO. IOSCO is the leading international policy forum for security regulators and is recognized as a global standard setter for securities regulation. The organization membership membership regulates more than 95% of the world's securities market in some 130 jurisdiction, continues to expand. IOSCO aims through its permanent structure. चलो इसमें भी कुछ भी नहीं मेरे हिसाब से। अब लास्ट में आ गए अपन इस चैप्टर में बेटा। कुछ फेमस पर्सनालिटीज के बारे में बताया गया है यहाँ पे। पहला मोटा भाई मुकेश अंबानी साहब, चेयरमैन एंड एमडी हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के, खुद एजुकेशन वाइज केमिकल इंजीनियर है, institute of chemical technology Mumbai से, ठीक है, एमबीए स्टैनफोर्ड से किया इन्होंने, बोर्ड ऑफ रिलायंस में 1977 से ये है। मेंबर ऑल्सो मेंबर है foundation of board of world economic forum के भी मेंबर हैं। Elected foreign member of the prestigious United States National Academy of Engineering. He is a member of Global Advisory Council of Bank of America and member of International Advisory Council of the Brookings Institution. बड़ी बड़ी जगह मेंबर हैं। नेक्स्ट मिस्टर अजीम प्रेमजी, इनका नाम फिलेंथ्रोपी में बहुत सुना हो। तो चेयरमैन विप्रो, ठीक है, सर्व्ड अभी नहीं है, अब आ, आ, पहले थे। Through four decades of diversification and growth. By the early 21st century, Premji had become one of the world's wealthiest people. Despite his vast personal wealth, Premji has continued to be recognized for his modesty, lack of extravagance and charity. 2001 में non profit organisation Azim Premji foundation की स्थापना की गई थी, ठीक है। Education more than 16,000 school with child friendly content इन्होंने बनाना, अभी भी प्रेमजी फाउंडेशन बहुत बढ़िया ये काम कर रही है। Gautam Adani, founder and chairman Adani group, top 3 industrial conglomerates in India में आते हैं। कोर फिलॉसफी क्या है? Growth with goodness, world class infrastructure वगैरह बना ही रहे हैं। ड्रीम है making India self reliant in defence and security. पुराने घराने हैं पैसे वाले, ये कुमार मंगलम बिरला, ठीक है, चेयरमैन है आदित्य बिरला ग्रुप के। फिर National Council on Confederation of Indian Industry में के भी ये मेंबर है। Apex Advisory Council of Associated Chamber of Commerce and Industry के भी मेंबर है। बिरला सेवरल की पोजीशन रखते हैं, डायरेक्टर है CBD of Reserve Bank of India, Central Board of Directors of Reserve Bank of India के भी ये डायरेक्टर है। एंड एडवाइजरी कमेटी जो एमसीए ने बनाई उसमें भी ये मेंबर रह चुके हैं। Council of Trade and Industry के भी मेंबर रह चुके हैं, चेयरमैन, मेंबर नहीं चेयरमैन। सेबी ने कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी chairmanship of Kumar Mangalam Birla, promote and raise corporate governance के लिए उसके ये चेयरमैन थे। अब विदेश में जा रहे हैं टिम कुक, अभी अभी ऐप आईफोन 15, 15 plus, 15 pro, pro max launch किया है ना। CEO of the most valuable company in the world which is Apple. किसके बाद लिया? आफ्टर स्टीव जॉब्स को कैंसर से उनकी डेथ हो गई थी 2011 में, उसके बाद टिम कुक है अभी तक है, ठीक है। Opening Apple store in China, developing new product lines, ठीक है। Very public battle FBI and their demand that Apple creates a back door for iPhone user. FBI से लड़ गए थे कि हम तो नहीं करेंगे। फिर है बिल गेट्स, माइक्रोसॉफ्ट फाउंड किया था इन्होंने, लार्जेस्ट पीसी सॉफ्टवेयर कंपनी है, ठीक है। वर्ल्ड्स वेल्थिएस्ट पीपल में कंटेस्ट, आ, ये सबसे टॉप पे बहुत लंबे समय तक रहे हैं। फिलेंथ्रोपिक वेंचर अब Bill and Melinda Gates Foundation बना के ये, ठीक है, समाज सेवा में लगते हैं। वॉरेन बफे ने भी vast majority of his wealth इनके ही चैरिटी में Bill and Melinda Gates Foundation में डोनेट की है। एलॉन मस्क, टेस्ला, अभी दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति, ठीक है, born in South Africa, businessman है, इन्वेंटर है, इन्वेस्टर है, ठीक है, फाउंडिंग पेपैल एंड टेस्ला, ठीक है, स्पेस एक्स जो रॉकेट वाला है, और ट्विटर जिसको अब एक्स नाम से जाना जाता है, ठीक है, वो भी ओन कर लिया है। Warren Buffett the ace investor, most successful investor in the world, wizard of Omaha बोला जाता है क्योंकि इनका बर्थ प्लेस ओमाहा है नेब्रास्का में। Well one of the wealthiest people. इन्होंने प्लेज किया है कि इनके मरणोपरांत 90% ऑफ इनकी वेल्थ आफ्टर डेथ फिलेंथ्रोप, 99% बच्चों के लिए कुछ नहीं छोड़ के जा रहे, 99% ऑफ द वेल्थ समाज सेवा में। इंडिया में फिर से आते हैं Modi ji, Narendra Modi, prime minister of India 30 मई 2019 को सेकेंड टर्म के लिए बने थे। फिर 2000 से 14 से 19 भी ये first time, first ever prime minister, ठीक है, to be born after independence. बाकी हमारे सारे prime minister pre independence born हुए हैं, ये first prime minister to be born after independence. फिर longest serving chief minister Gujarat के रहे हैं 2001 से मई 2014 तक।
बुक्स भी लिखी हैं पोएट्री और पे, योगा वगैरह करते हैं, ठीक है। Joe Biden, America, America, United States of America, ठीक है। Forty six and the current president है, डेमोक्रेटिक पार्टी से इलेक्ट हुए हैं। फोर्टी सेवेंथ वाइस प्रेसिडेंट जो हैं ये रह चुके थे बराक ओबामा के एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेशन में। डेलावेयर यू, यूएस को ये, अ, रिप्रेजेंट करते हैं। भारतीय, अ, एंसेस्ट्री रखती है। इनकी वाइस प्रेसिडेंट जो है इनके साथ, अ, पोल लड़ी थी against Donald Trump, Kamala Harris, Biden, ठीक है। सिक्स, अ, सिक्स टर्म सेनेटर हैं, बस इतना बहुत है। फिर हाँ, व्लादिमीर पुतिन, अरे इन्हें कौन नहीं जानता, president of Russia since 2002, previously from 1999 until 2008। इससे पहले ये रशिया की जो स्पाई एजेंसी है केजीबी, फॉरेन इंटेलिजेंस ऑफिसर रहे हैं 16 साल, स्पाई रहे हैं, उसके बाद प्रेसिडेंट है। Under his first tenure as president, country's economy grew for 8 consecutive years. Born in Leningrad, now Saint Petersburg, Putin's mother was a factory worker and father conscript the Soviet Navy in early 1930s. Practice करते हैं Sambo and judo at the age of 12, enjoyed reading Marx, Engels and Lenin को पढ़ना पसंद करते हैं। 1975 studied law Saint Petersburg University में। चलो बहुत है पुतिन जी के बारे में भी। फिर है क्वाड लीडर्स समिट, तो एक और समिट आ गई, third in person Quad leaders summit Hiroshima में, जापान में 20 मई 23 को हुआ। Prime minister Anthony Albanese of the Australia, prime minister Fumio Kishida of Japan and president Joseph Biden of US, ये लोग मिले थे यहाँ पे। प्रोडक्टिव डायलॉग, ठीक है, फ्री ओपन बकवास, clean energy supply, quad infrastructure, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, क्वाड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम जिसमें इंडिया भी है, उसको बात किया था यहां पर।
ये सब कुछ भी करने की खास जरूरत नहीं है। बस बेटा लास्ट है, एक बार पढ़ लेना। अब क्या बचा है, सिर्फ सिर्फ अपने कुछ एक एमसीक्यूज बचे हैं। आइए एमसीक्यूज को देख लेते हैं और फिर ये सेशन खत्म करते हैं। वैसे तो यार एमसीक्यू में तुम लोग को आंसर ऑलरेडी दिए हुए हैं, 5 एमसीक्यू देते हैं, आंसर ऑलरेडी दिए हुए हैं, तुम लोग खुद देख लोगे। ये चीजें ऑलरेडी इसमें कवर्ड नहीं है, एक्स्ट्रा ज्ञान है तो इसको एमसीक्यू के तौर पर दे दिया। विद दिस एक one of the longest chapter जो है वो होता है खत्म। I'll see you guys when I'll be taking chapter number 3 in our next one shot. Wish you all the very best बेटा। रोज लाइव आई रहा हूं, कोई डाउट हो तो जरूर वहां पे पूछेगा। I'll see you guys. Thank you.